तो कैसे हो बच्चों, क्या हाल चाल है भाई? ये एक नई शुरुआत है, ये शुरुआत है कर्ण बैच की। I think Karna probably one of the best warriors और योद्धा ऑफ ऑल टाइम, असली हमारी इंडियन मिथोलॉजी का। कर्ण की कहानी सभी को पता होगी यार, है ना? कर्ण, क्योंकि कर्ण एक इमोशन है, you know, कर्ण एक इमोशन है जिससे हम सब कनेक्ट कर पाते हैं यार। एक बंदा हु इज सुपर टैलेंटेड, जिसमें सारे गुण हैं, सारी योग्यता है, पर उसको अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाती, समाज उसको अपॉर्चुनिटी नहीं देता, उसको आगे बढ़ने नहीं देता। अच्छा बस एक बार कमेंट में बता दो यार मेरी आवाज आ रही है, क्योंकि ऐसा मेरे साथ पहले हो चुका है <laughs> कि मैं लाइव गया हूं और असलियत में मैं लाइव नहीं होता हूं। तो बस एक बार कमेंट में बता दो यार सब लोग कि मेरी आवाज आ रही है, मैं खुद भी चेक करके देख लेता हूं इफ यू कैन. भाई अपन मचाने वाले हैं आज तो, है ना? हाँ तो आ रही है आवाज ना, ठीक है उसको आगे। हाँ तो कर्ण, आई थिंक कर्ण की कहानी सभी को पता है ना। तो बस ये समझ लो इस सीरीज में तुम सब वो कर्ण हो, तुम सब वो कर्ण हो और हम तुम्हारे टीचर्स कौन है वो तुम डिसाइड कर सकते हो। आई थिंक ओम प्रभु को सभी जानते होंगे। नीट 2022 में ऑनलाइन एजुकेशन में पूरे इंडिया से बेस्ट रिजल्ट दिया, ठीक है। ऑल इंडिया 44 रैंक, फिजिक्स में 180 में से 180, chemistry bio you can see overall 70 marks right now AIIMS Delhi में मजे मार रहा है। तुम्हें पता है कर्ण बैच में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में वो सारे टीचर्स जो तुमको मिल रहे हैं वो ओम प्रभु के टीचर्स हैं। ओम प्रभु ने इलेवन ट्वेल्थ दो साल जिन टीचर से पढ़ाई करी वही टीम तुमको कर्ण बैच में मिल रही है। और तुम में से किसी का भी सपना इससे नीचे का नहीं होना चाहिए। डरते हैं लोग 650 से ऊपर का सपना देखने में, 680 से प्लस ऊपर मार्क्स लाने का सपना देखने में डरता है नीट का बच्चा। एम्स दिल्ली के बारे में तो सोचता भी नहीं है। अगर नहीं सोच पाते तो इस बैच में मत पढ़ना। ये वो तुम्हारा यूट्यूबर वाला बैच नहीं है जो चल रहे थे अभी तक। इमोशन नहीं होने वाला, रैंक्स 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 करने वाले हैं ना। Karna batch 100% free YouTube batch है ये NEET Alchemy पे, जिसको सारे 2024 और 2025 एस्पायरेंट्स अटेंड कर सकते हैं। उसमें फिजिक्स की सीरीज का नाम है प्रचंड फिजिक्स, जिसमें मैं तुमको कंप्लीट फिजिक्स पढ़ाने वाला हूं। अक्षय सर तुम्हें हर रोज न्यूमेरिकल करवाएंगे फिजिक्स के। वैसे मेरी सीरीज जो फिजिक्स का पार्ट है उसको नीट और जेई एस्पायरेंट दोनों ही अटेंड कर सकते हैं, दोनों ही अटेंड कर सकते हैं। मेरे ऐसे कितने सारे तो नीट एस्पायरेंट होते हैं जो जेई मेन में फिजिक्स में 99 परसेंटाइल ऊपर लेके आते हैं हर साल। जेई के स्टूडेंट्स तो हटा दो जो एडवांस में रैंक लेके आ रहे हैं।
हाँ भाई, तो नई सीरीज है, शुरुआत हुई है, Basic Maths से हम शुरुआत करने वाले हैं। कई डाउट होंगे, है ना, मन में कई डाउट होंगे, कैसे होगा, क्या होगा, किस तरह से पढ़ाओगे सर, कब तक सिलेबस करवाओगे, कई तरह के डाउट होंगे, मैं सारे तुम्हें बताने वाला हूं। ट्रिग्नोमेट्रीज की शुरुआत करेंगे हम। उसको शुरुआत करने से पहले मैं 15 मिनट में तुम्हारे सारे डाउट क्लैरिफाई कर देता हूं, सारे डाउट क्लैरिफाई कर देता हूं। लाइक कर दिया करो यार कंजूसों, अबे बैठे हो लाइक कर दिया करो, ये बोलना क्यों पड़ रहा है मेरे को, कैसे कर लो तुम, हैं? अभिमन्यु भी बनो थोड़ा, पता है ना अभिमन्यु के बारे में, पता है ना भाई, अभिमन्यु भी बनना है थोड़ा, थोड़ा कर्ण बनो, थोड़ा अभिमन्यु बनो, पूरी महाभारत चल रही है यहाँ पे, हैं? द्रोणाचार्य ने अंगूठा मांगा था, तुमसे लाइक मांग रहा हूं और शेयर मांग रहा हूं, इतना तो कर दो सब लोग एक एक दोस्त के साथ जाके शेयर कर दो यार। आई, मैं ऑनेस्टली बताऊं, ये डिसरिस्पेक्ट जैसा लग रहा है, like seriously I thought at least there will be 1000 live watching, seriously, oh my god. जल्दी एक एक के साथ शेयर कर दो, अंगूठा नहीं मांग रहा, नहीं तो फिर अंगूठा मांग लूंगा तुम्हारा, दोनों हाथ के। शेयर कर दो, लाइक कर दो, है ना। चलो इस बैच के बारे में डिटेल में तुम्हें बताता हूं। बाय the way, जो लोग मुझे नहीं जानते हैं, है ना, वैसे भी जानते हैं, नहीं जानते, so I am Prateek Jain, I am Unacademy's number 1 faculty. I joined Unacademy around 3 years ago, and within twenty day, 22 days of joining Unacademy, I became their number 1 physics faculty. After a few months, the number 1 faculty in all the subjects. I have the highest watch minute combined in NEET and JEE, both the categories. अगर Unacademy पे जाओगे, you will find me on the top. There are hundreds of educators teaching in Unacademy. Around 60 to 70% students Unacademy पे मुझसे पढ़ते हैं। ये पहली बार हो रहा है कि मैं और मेरी टीम अपना पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट हम तुमको फ्री में पढ़ाने वाले हैं, जो कोटा के बेस्ट टीचर्स हैं। I think बाकी टीचर्स के बारे में तुम्हें ऑलरेडी पता है, नहीं पता तो मैं एक वीडियो बना के डाल दूंगा ना, मैं एक वीडियो बना के डाल दूंगा, है ना। You have A K M sir, S K C sir, है ना, वैभव सर, है ना, Ramesh Sharda sir, all the teachers, all the teachers. I have highest number of golden heads, इससे भी ज्यादा ये पुराने स्क्रीनशॉट है, in the entire Unacademy platform combining all the category, जितने भी एग्जाम अनअकैडमी होते हैं सबको कंबाइन करके highest number of golden head. Golden head वो बच्चा देता है जो अराउंड एक साल पढ़ लेता है, जो बहुत सीरियस एस्पायरेंट होता है, जिसके पास वन लाख, वन लाख वॉच मिनट्स होते हैं, double than any other educator. I started my career from FIITJEE, नहीं वैसे तो कॉलेज टाइम से पढ़ा रहा था, पर ऑफिशियली फिटजी से करा, उसके बाद कोटा गया, है ना, ठीक है, ये सब कहानी हो गई। अब आगे बढ़ते हैं। नीट 2022 के रिजल्ट की बात करूं तो ये मेरे स्टूडेंट्स हैं जो बच्चे मुझसे एक साल या दो साल एक्सक्लूसिवली ऑनलाइन पढ़े थे, एक्सक्लूसिवली, किसी और ऑफलाइन में नहीं, किसी और ऑनलाइन में नहीं। तुम देखोगे 4 स्टूडेंट सिक्योर्ड 180 आउट ऑफ 180 मार्क्स। क्यों बता रहा हूं मैं? क्योंकि अगले साल 2024 और 2025 में मुझे तुम लोगों के फोटो चाहिए। 2023 का रिजल्ट जैसे ही आएगा वो भी दिखा देंगे।
अगर मैं फिजिक्स की बात करूं तो पूरे इंडिया का हमने बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस करा था एक सिंगल बैच से। ऐसी कोचिंग्स होंगी जिनके पास हमसे ज्यादा रिजल्ट होंगे, वहां पे बच्चे भी डेढ़ लाख पढ़ रहे होंगे। ये 500 बच्चों में से रिजल्ट, ये जो रिजल्ट दिखा रहा हूं 500 बच्चों में से आप अगर आप से एक सिंगल बैच और एक सिंगल टीचर से कंपेयर करोगे, so this is the best result in all India. इसका 50% रिजल्ट भी आपको किसी भी ऑनलाइन और ऑफलाइन कोचिंग में नहीं मिलेगा। अगर मैं फिजिक्स की बात करूं, 4 स्टूडेंट सिक्योर्ड 180 आउट ऑफ 180, ये 3 स्टूडेंट 175, इतने सारे स्टूडेंट 170 प्लस मार्क्स लेके आए थे। Around 43 student secured 160 plus marks. Even better result we are expecting in 2023, कुछ ही दिन में आने वाला है, वो भी शेयर करेंगे तुम्हारे साथ। क्यों बता रहा हूं? क्योंकि इससे नीचे का सपना तुमको नहीं देखना है। इनकी शक्लें देख लो, यहाँ पे तुम्हारे फोटो होने चाहिए, क्योंकि हम इतिहास क्रिएट करेंगे 2024 और 2025 में, यूट्यूब से रिजल्ट करेंगे ना। लोग बोलते हैं ना यूट्यूब से नहीं होता, क्योंकि यूट्यूब पे उस लेवल के टीचर्स अभी तक नहीं मिले ना। फ्री कोर्स भी मिला तो वहां पे इमोशन ज्यादा मिला है ना, ड्रामा ज्यादा था, कंट्रोवर्सी ज्यादा थी, पढ़ाई कम थी, और बच्चों ने भी उसमें खूब आनंद उठाया। पर ये सारी चीजें यहाँ पे बंद करनी पड़ेगी जब तुम हम टीचर से पढ़ रहे हो, मुझसे पढ़ रहे हो, मेरी टीम से पढ़ रहे हो। बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, बहुत सीरियस होना पड़ेगा, है ना, <laughs> नहीं तो मार मार के सही कर देंगे। मजाक नहीं कर रहा, सीरियस बोल रहा हूँ, मजाक नहीं कर रहा, सीरियस बोल रहा हूँ। तुम्हारी बहुत सारी क्वेरीज होंगी, उनका भी जवाब दे देता हूँ। कौन से टीचर्स पढ़ाने वाले हैं, I think वो तुम्हें पता है, नहीं पता तो लिख देना कॉमेंट में, है ना। अच्छा एक चीज ध्यान रखना, इस वीडियो के खत्म होने के बाद कमेंट में जरूर लिख के जाना तुम्हें कैसा लगा और तुम्हारी क्या होप्स हैं इस सीरीज से, प्लीज, है ना। कुछ और चाहिए तो बता देना, लिख देना कमेंट्स में। Study plan, homework, DPP, notes, doubt, books, quizzes, tests. <laughs> Sir आपसे वॉइस कॉल पे कैसे बात कर सकते हैं? क्या मुझे अनअकैडमी को सब्सक्रिप्शन भी खरीदना पड़ेगा? क्या यूट्यूब पे सर गंदा पढ़ाओगे, सर गलत पढ़ा दोगे क्या यूट्यूब पे सर? हैं? <laughs> Strategies for top rank, how to get AIR one without studying, इसके लिए तो आपको दूसरे यूट्यूबर्स पे जाना पड़ेगा भाई, हाँ हमसे नहीं हो पाएगा वाला तो। अगला, यही कुछ क्वेरीज होती हैं। I am very very cute बच्चा, will I get a top medical college? इसका आंसर दे देता हूं। ये वाली क्वेरी अगर किसी की है, I am very very cute बच्चा, will I get a top medical college? Answer is no, clear no, clear cut no. अगर तुम्हें पूछना पड़ रहा है, तुम्हें दूसरे से पूछना पड़ रहा है क्या मुझे मेडिकल कॉलेज मिलेगा, क्या मुझे आईआईटी मिलेगा, तो डेफिनेटली नहीं मिलेगा। अगर दूसरे से पूछना पड़ रहा है मेरे भाई तो तो डेफिनेटली नहीं मिलेगा। रैंक छीनी जाती है। 21 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं, अच्छी अच्छी सीट्स बोले तो 10,000 20,000 मान लो, छीनना है। 100 में से एक बच्चा, 99 को पछाड़ के फेंकना है। थ्री इडियट मूवी आते हैं ना, थ्री इडियट मूवी, पूरी मूवी भूल जाओ, पूरी मूवी में कुछ काम का नहीं है तुम्हारा। स्टार्टिंग में याद करो, वायरस, वायरस का स्पीच चल रहा होता है ना, इतने सारों को पछाड़ के तुम आए हो, वो तुम्हारे काम का है, वो सच्चाई है कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, वो सच्चाई है। कुछ याद नहीं रखना पूरी मूवी का, बस वो पार्ट याद रखना है। पछाड़ना है, छीनना है। अगर दूसरे से पूछना पड़ रहा है तो नहीं होने वाला, मैं क्लियर बता देता हूं। यहां पे अब वो फालतू का फर्जीवाड़ा, मोटिवेशन, स्ट्रेटेजी और जो भी हंसी मजाक वो सब नहीं होने वाला है भैया ना, तो ध्यान रखना। छीनना है, क्या छीन सकते हो?
कमेंट में लिख के बता देना भैया ना, क्या छीन सकते हो रैंक? छीन सकते हो तो मिल जाएगी, वरना नहीं मिलेगी। चलो तुम्हारी क्वेरीज क्लैरिफाई कर देता हूँ, कोई और डाउट है तो तुम लोग फिर बता सकते हो मुझे ना, कोई और डाउट है तो तुम लोग बता सकते हो ना। देखो प्लान देखो, बेसिक मैथ्स से स्टार्ट कर रहे हैं, वेक्टर, बेसिक मैथ्स फिर वेक्टर, और ये किस मंथ में कौन से चैप्टर पढ़ाऊंगा ये पूरा बता दिया है। ये तुम्हें टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा मेरे at the rate NEET underscore physics है ना, आईआईटी वाले इसको ज्वाइन कर ले जो आईआईटी के बच्चे देख रहे हैं ना, at the rate NEET underscore physics. Her class के बाद तुम्हें नोट्स, डीपीपी, मॉड्यूल इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, at the rate NEET underscore physics, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है। ये पूरा प्लान भी मिल जाएगा, इस पर मैंने डिटेल्ड वीडियो बना के डाल दिया है, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, पूरा प्लान कौन से मंथ में क्या क्या करेंगे। बाकी ये बता देता हूं, मेरी क्लास हर रोज फोर टू फाइव थर्टी होगी। ऑरेंज मतलब मेरी क्लास है, है ना। मैं क्लास लूंगा ट्यूसडे, थर्सडे, फ्राइडे, मैं तुमको पढ़ाऊंगा। ग्रीन मतलब अक्षय सर, अक्षय सर को सब जानते होंगे ना, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए हमने दो बार रिवीजन कराया यूट्यूब पे, है ना। अक्षय सर तुम्हें हर रोज डीपीपी और मॉड्यूल्स करवाएंगे, जो कोटा के डीपीपी और मॉड्यूल्स हैं, हर रोज करवाएंगे अल्टरनेट। तो मतलब फिजिक्स मतलब एवरी डे फोर टू फाइव थर्टी, खत्म बात। फिजिक्स मतलब एवरी डे फोर टू फाइव थर्टी, ये हो गया तुम्हारा काम, ठीक है। चलो ये हो गया प्लान। बैच के बारे में बता देते हैं, मैं बैच के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं, है ना, ठीक है। हर एक टॉपिक को हम बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे। इस बैच के लिए जीरो प्री रिक्विजिट है। हाँ, मतलब इतना मान के चलेंगे आपको कक्षा दसवीं तक की गणित आती होगी। ये मान के चलेंगे कि आपको जोड़ना, घटाना, मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना, परसेंटेज निकालना, ट्राइंगल के इंटरनल एंगल का सम वन एटी डिग्री होता है, ऐसी बेसिक बातें पता हो, कक्षा दसवीं तक की गणित पता हो, ये मान के चलेंगे। नहीं पता तो प्लीज यार पढ़ के आ जाओ, है ना, है ना। <clears throat> हर एक टॉपिक बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट होगा। फिजिक्स में जीरो प्रीरिक्विजिट है। अगर तुमने न्यूटन का नाम नहीं सुना तुम्हें नहीं पता भाई कौन था न्यूटन, तुम्हें नहीं पता फोर्स क्या होता है, तुम्हें नहीं पता मास क्या होता है, तुम्हें नहीं पता स्पीड का मतलब क्या है, तुम्हें नहीं पता डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, it is perfectly fine, you can attend this course. Zero मतलब जीरो होता है, जीरो मतलब जीरो होता है, जीरो मतलब जीरो होता है यहाँ पे। और इस लेवल पे लेके जाएंगे कि नीट हो, जेईई मेन हो, यहाँ तक कि एडवांस के भी कुछ क्वेश्चन फोड़ दोगे। हमारे बच्चे हर साल फोड़ते हैं, जो पढ़ा तो एडवांस तक के क्वेश्चन फोड़ रहे होते हैं। तो नीट तो बहुत ही छोटा सा एग्जाम है बेटा, है ना। मतलब देखो सीधा है हंड्रेड परसेंट कवरेज आएगा, जो नोट्स में पढ़ा दिया उसके बाहर से कुछ नहीं आएगा, जो नोट्स में पढ़ा दिया उससे बाहर कुछ नहीं आएगा, है ना। हाँ, courses are design as per Kota curriculum. हम सारे टीचर्स ने इसी तरह से, मैं हूं या बाकी टीचर्स हैं, है ना, हमारे एस के सर कोई भी हो, हम लोगों ने इसी तरह से डिजाइन करा है जिस तरह से हम लोग कोटा में पढ़ाते हैं। पर अब इसका मतलब ये नहीं है सब हाई हाई लेवल पढ़ाएंगे और तुम्हारी एनसीईआरटी वगैरह छोड़ देंगे। तीन सब्जेक्ट की जिम्मेदारी है, physics, chemistry, bio. NCERT hundred percent cover होगी। एनसीईआरटी इज द सबसेट. जो बच्चे इलेवन ट्वेल्थ के उनको बोर्ड की चिंता नहीं करनी, फिर ये तीन सब्जेक्ट में नहीं करनी, बाकी तुम देख लो भाई, बाकी का हमें पता नहीं। ये तीन सब्जेक्ट में नहीं करनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो। जो बोर्ड है वो तुम्हारा सबसेट रहेगा नीट का, तो हंड्रेड परसेंट कवरेज रहेगा एनसीईआरटी और उसका उसकी चिंता नहीं करनी हंड्रेड परसेंट। हाँ, रिटर्न टेस्ट अपने स्कूल में जाके देखने पड़ेंगे, वो ध्यान रखना है ना, ये तो ऑब्वियस बात है। हर रोज क्लास के बाद तुम्हें डीपीपी मिलेगी, हर क्लास के बाद डीपीपी मिलेगी। जो कोटा की डीपीपीज हैं हमने उसको रिफाइन कर दिया ना, हर क्लास के बाद डीपीपी में हर क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन होगा। कहां मिलेगी डीपीपी? मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। इसलिए बोला है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, क्योंकि नोट्स भी हर रोज वहीं पे मिलेंगे तुम्हें ना। जैसे यहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ, अब मैं भाई बिल्कुल तुम्हारे लिए बिल्कुल रुकूंगा तो नहीं कि तुम नोट्स लिख पाओ, तो अराउंड एटी परसेंट नोट्स तुम क्लास के साथ लिख लोगे। सब लोग अपनी अलग कॉपी बनाना नोट्स की, है ना। कुछ छूट जाएगा तो ये पीपीटी जो पूरी है क्लास की और डीपीपी सारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगे। कहां पे? At the rate NEET underscore physics.
जेई वालों को जेई में मिल जाएंगे ना, जेई वाले टेलीग्राम पे ना, है ना, ठीक है। At the rate NEET underscore physics. NEET और एम्स के आज तक जितने भी इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू है वो सारे मैं क्लास के अंदर कराऊंगा, ऑल ईयर्स के कराऊंगा ना, तो उसकी चिंता नहीं करनी। तुम्हें कोई भी किताब बुक वगैरह कुछ भी नहीं खरीदनी, सब कुछ मैं प्रोवाइड करूँगा, कोई भी बुक नहीं खरीदनी किसी को। एनसीईआरटी है तुम्हारे पास बस, दैट्स इनफ, उसके अलावा कोई भी बुक नहीं खरीदनी, हर चीज़ मैं प्रोवाइड करूँगा। ऑल इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू करा देंगे, आस्क मी एनीथिंग सेशन और लाइव मॉक टेस्ट तुम्हारे हर संडे को होंगे ना। संडे को तुम्हें कोई क्वेरी वेरी करना, ये सब करना है, क्योंकि क्लास में हम पढ़ाई करेंगे, ज़्यादा क्वेरी वेरी नहीं करेंगे, वरना बच्चे हर दो मिनट में आके रोते रहते हैं, सर मेरे से नहीं हो रहा, सर मेरा हो जाएगा कॉलेज में, सर फिजिक्स के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करूँ, सर न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं हो रहा है, सर पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, सर एग्जाम में नंबर नहीं आ रहा है। तो भाई ये क्लासेस में मत करना, ये है ना रोना, रोने वाला सेशन संडे को रख देंगे, जितना आके रोना है रो लेना, आस्क मी एनीथिंग सेशन रहेगा संडे को, ठीक है। यूट्यूब पे ही रखेंगे, अनअकैडमी की स्पेशल क्लास में भी रहता है, वहाँ पर भी आ सकते हो ना, तो उसमें आगे जितना रोना है रो लेना, जो क्वेरी पूछ लेना बता दूंगा, ठीक है। और लाइव मॉक टेस्ट वगैरह कराएंगे। फिजिक्स वाले एक डाउट्स वाला ग्रुप, डाउट्स के लिए ना, ठीक है। अगर जिस दिन ये लाइव वॉचिंग थाउजेंड से ऊपर पहुंच गई, तुमको पता होगा फिजिक्स हॉलिक्स में मैं अकेला नहीं रहता, है ना, मेरे साथ नो फिजिक्स टीचर्स हैं। जिस दिन लाइव वॉचिंग थाउजेंड से ज़्यादा हो गई, greater than thousand live watching, उस दिन तुम्हें डाउट ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, जहां पे तुम्हारे फिजिक्स से सारे डाउट हो जाएंगे completely free. More than thousand live watching, more than thousand live watching, नौ सौ निन्यानवे में नहीं हो पाएगा, तो अभी जो चल रही है उसे चार गुना होनी चाहिए। मल्टीपल रिवीजन, अगर ये करते करते हमारे फाइव थाउजेंड लाइव वॉचिंग होंगे, सात मंथ की सीरीज है, सेवन मंथ में पूरा सिलेबस करा देंगे, सेवन टू एट मंथ्स में ना। अगर लाइव वॉचिंग फाइव थाउजेंड से ऊपर चल रही होगी भाई, तुम्हारा पूरा दो से तीन रिवीजन करवा देंगे एंड में, है ना। तुम कहोगे सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, <laughs> बेटा ऑफकोर्स यहाँ पे खड़े पढ़ा रहे हैं, ये बड़ी बात है, तो रिस्पेक्ट प्रॉपर चाहिए, प्रॉपर रिस्पेक्ट चाहिए अगर यहाँ पे खड़े हैं हम, है ना। <clears throat> चलो, तो तुम्हारा भी कर्तव्य है, है ना, जिन दोस्तों को जिनको ये नहीं पता है उसके बारे में सीरीज को बताना, शेयर करना, तुम्हारे जो अच्छे दोस्त हैं एटलीस्ट उनको फोन करके बताना, उनसे कहना कि एक दो क्लास अटेंड करके देखो, they know the difference, they know the difference. आ जाओ भाई। हाँ भाई, फिजिक्स को कैसे करने वाले हैं, नोट्स हंड्रेड परसेंट है। आई थिंक ये जो तुम्हें चीज़ तुम्हें ऑलरेडी पता होगी ना, मेरे नोट्स के बाहर से कभी भी कुछ भी नहीं आता, ना कभी आएगा ना, ठीक है। तो सब कुछ, तो नोट्स सबसे अच्छे पहले, सबसे अच्छे तरीके से सबसे पहले हमको नोट्स तैयार करने कंप्लीट, सबसे पहले सबसे अच्छे तरीके से नोट्स तैयार करने। नीट एम्स के पीवाईक्यू में क्लास के अंदर करा दूंगा, कोटा की डीपीपी हर रोज मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, जेई मेन के पीवाईक्यू रिवीजन के दौरान कराऊंगा, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट और रिलेवेंट क्वेश्चन है एससी वर्मा के और एरोडोटो के कुछ क्वेश्चन नीट में आते हैं, कुछ बिल्कुल सर्टेन टाइप, वो नहीं को पता होता भाई जो करते हैं भैया ना, अब इतने साल से अपन कर रहे हैं उनको पता है, बाकी ये नहीं बता पाएंगे, बाकी टीचर्स उन्होंने करी नहीं होती, उनको क्या पता है ना। इंपॉर्टेंट एंड रिलेवेंट क्वेश्चन है जो तुम्हारे नीट एग्जाम के लिए वो क्लास के अंदर करा दी जाएंगे।
एससी वर्मा उन लोगों को करवाई जाएगी जो अंडर 500, मुझे लगता है अंडर 500 अंडर 1000 रैंक ला सकते हैं ना वो बच्चे, क्योंकि मेरे स्टूडेंट्स हर साल एससी वर्मा करते हैं, सारे नहीं करते, करते हैं ना, कुछ करते हैं। जैसे अभी मैंने तुम्हें दिखाई थी इतने सारे स्टूडेंट्स जो 160 प्लस लाए थे ना, 43 स्टूडेंट्स थे टोटल, उनमें से कुछ लोगों ने एससी वर्मा करी थी, कुछ ने नहीं करी थी। तो ऐसा भी नहीं कि जरूरी है, पर करोगे तो अच्छी बात है ना। और कोई घटिया किताब नहीं करनी है ना, जो भी तुमने तुम्हारे पास है उनको फेंक देना। एनसीईआरटी की एक रीडिंग खुद से मान लेना, ये मैं रिकमेंड करता हूँ ना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हें कमजोर नहीं बनाना चाहता है ना, तो मैं आसान आसान नहीं कराना, आसान आसान कराऊंगा तो सिलेक्शन नहीं होगा, रैंक नहीं होगी ना। खुश रहोगे एक साल दो साल खुश रहोगे, एग्जाम में जाके रो दोगे, एग्जाम में जाके तबीयत खराब हो जाएगी। कई नीट के बच्चों के साथ ऐसा होता है ना। तो अपन डिफिकल्ट डिफिकल्ट करेंगे, आसान आसान नहीं करना, डिफिकल्ट डिफिकल्ट करना है। जितना भेजा फ्राई करना है क्लास के अंदर कर लो, पर जिस दिन एग्जाम में बैठोगे उस दिन हंसी आएगी पेपर देख के, क्या लल्लू पेपर है, यही होना चाहिए। जिस दिन एग्जाम में बैठो उस दिन हंसी आएगी क्या लल्लू पेपर है। तो मैं तुम्हें जो भी चैप्टर पढ़ा दूंगा उसके बाद एक रीडिंग मार लेना एनसीईआरटी की। क्यों? क्योंकि अच्छी हैबिट होती है, पढ़ने से दिमाग तेज होता है, खुलता है। कई लोगों का रेजिस्टेंस होता है, वो पढ़ के समझ ही नहीं पाते चीजों को। कमजोर नहीं बनना है, कमजोरों का नहीं होता नीट में सिलेक्शन, कमजोरों का नीट में सिलेक्शन नहीं होता, फाइटर बनना है। अगर कोई स्किल नहीं आती तो उसे डेवलप करना है, कोई स्किल नहीं आती that is a skill in itself, तो कमजोर नहीं बनाएंगे तुम्हें, ठीक है। तो सब कुछ तुम्हारे नोट्स में रहेगा ना, पर फिर भी एक रीडिंग मानना हमेशा मैं एडवाइस करता हूँ, बाकी तुम्हारी मर्जी है। पर रीडिंग पहले मत मानना। जैसे मान लो मैं तुम्हें न्यूटन लॉज ऑफ मोशन या फिर कुछ भी मान लो, इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ा रहा हूँ मान लो मैं तुम्हें, तो पहले मत पढ़ना जाके, क्योंकि पहले पढ़ोगे तुम एनसीईआरटी से तो नफरत हो जाएगी तुम्हें फिजिक्स से, क्योंकि it's a factual book, it's not a conceptual book है ना, इसमें एरर्स भी हैं थोड़े बहुत है ना, it's a factual book not a conceptual book. पर जब मैं तुम्हें इलेक्ट्रोस्टैटिक पूरा पढ़ा दूंगा तो मेरे डीपीपी कर लोगे, मॉड्यूल्स कर लोगे। अक्षय सर जो मॉड्यूल डेली तुम्हें पता है कोटा के मॉड्यूल्स करवाने वाले अक्षय सर है ना, डेली मतलब अल्टरनेट है ना, मेरी हर क्लास के बाद है ना। तो जब तुम वो कर लोगे तो उसके बाद जब तुम एनसीईआरटी उठाओगे, बिलीव मी तुम पंद्रह मिनट में पढ़ के फेंक दोगे पूरा चैप्टर, तुम पंद्रह मिनट में पढ़ के फेंक दोगे, तुम्हें हंसी आएगी इसमें कुछ भी नहीं है। जब मैं पढ़ा दूं और जब तुम डीपीपी कर लो उसके बाद तुम खुद रियलाइज करोगे, ये मैं बता रहा हूँ, तुम खुद रियलाइज करोगे, ठीक है। जब रिवीजन कराऊंगा तो रैंक बूस्टर मटेरियल भी दूंगा, वो डिपेंड करता है अगर फाइव थाउजेंड लाइव वॉचिंग रहेगी एंड तक, इस सीरीज के एंड तक, ठीक है। किस ऑर्डर में मटेरियल करना है, सबसे पहले नोट्स, नोट्स प्रायोरिटी है, जब तक नोट्स तैयार नहीं होंगे तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। जो भी मैं नोट्स, नोट्स में बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, बहुत कुछ कराता हूँ नोट्स में। नोट्स से ऊपर कुछ भी नहीं है, नोट्स मतलब सब कुछ हो गया। अगर नोट्स तैयार कर लिए सब कुछ, मतलब नोट्स का हर एक क्वेश्चन बिना देखे कर पाओ। तो घर जाने के बाद रोज प्रॉपर, चाहे एक घंटा लगे, दो घंटा लगे, तीन घंटा लगे, नोट्स पूरा ए टू जेड दिमाग में बैठ जाना चाहिए। नोट्स का हर क्वेश्चन तुमसे सॉल्व होना चाहिए, क्लास में सॉल्व ना हो चलेगा पर नोट्स का होना चाहिए। उसके बाद कोटा के मॉड्यूल्स जो अक्षय सर कराएंगे तुम्हें अगले दिन वो करने हैं, उसमें भयंकर प्रैक्टिस कराएंगे, हर रोज अराउंड फिफ्टी क्वेश्चन करेंगे ना, हर रोज। अभी Basic Maths में कम रहेंगे, जैसे ही फिजिक्स स्टार्ट होगी हर रोज फिफ्टी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस डेढ़ घंटे में ना, स्पीड में। इन क्वेश्चन को घर पे जाके फिर से खुद से सॉल्व करना है। डीपीपी मिल जाएगी हर रोज टेलीग्राम पे, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, उसको करना है। फिर नीट के पीवाईक्यूज, उसके बाद एससी वर्मा ऑप्शनल है ना, एससी वर्मा ऑप्शनल है, जिन बच्चों को मुझे लगेगा कर सकते हैं वो मैं तुम्हें बता दूंगा उस समय ना, ठीक है। आ जाओ, चलो भाई ठीक है, करें शुरुआत करें, तैयार हो? कोई क्वेरी?
कोई बुक अलग से नहीं लेनी, सब कुछ मैं प्रोवाइड करूंगा, कोई बुक अलग से नहीं लेनी, ठीक है, कोई बुक अलग से नहीं लेनी है, ठीक है भाई, है ना, आ जाओ, ठीक है। तो <clears throat> हम्म देखो भैया ना, जो जेई के बच्चे बोल रहे हैं भाई सर मेंस एडवांस नहीं बेटा, एडवांस के प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं कराएंगे, तो मैं चाहिए तो वो मैं अलग से करवा दूंगा ना, अपने चैनल पे लगा के क्लास अलग से करवा दूंगा, उसमें कोई इशू नहीं है ना, वो मैं अलग से करवा दूंगा। तो देखो अगर तुम चार साल का नीट का पेपर देखो है ना, ग्रीन मतलब आसान क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन आसान थे, येलो मतलब मॉडरेट, रेड मतलब डिफिकल्ट। तो तुम देखोगे तो 2020 का पेपर बहुत आसान था नीट का, 2021 में तुम देखोगे एकदम से बहुत डिफिकल्ट पेपर आया, जस्ट लाइक 2016। इजी क्वेश्चन इतने से इतने कम हो गए, मॉडरेट क्वेश्चन इतने से इतने सारे हो गए, और डिफिकल्ट क्वेश्चन भी बहुत सारे आए थे। डिफिकल्ट पेपर था 2021 का, 2020 का बहुत आसान था, 2021 का बहुत डिफिकल्ट था। फिर 2022 में जाए तो फिर से आसान हो गया पेपर, देखो ग्रीन वाले फिर से बढ़ गए, मॉडरेट वाले देखो कम हो गए, रेड वाले भी थोड़े कम हो गए। 2023 में देखे तो अगेन हमें सेम पेपर दिख रहा है, जैसा 2022 का था लगभग वैसे ही 2023 इस साल का भी था। तो 2024 कैसा होगा, क्या इन तीन के जैसा होगा या 2021 जैसा होगा, क्या लगता है बताओ, कमेंट में बताओ कैसा लगता है। नीट 2024 का पेपर कैसा होगा, क्या 2026 वाले कर सकते हैं भाई? कोई भी बच्चा जो फिजिक्स पढ़ना चाहता है कर सकता है, चाहे तुम क्लास नाइन्थ में हो चाहे टेंथ में हो। अगर तुम्हें टेंथ तक की मैथ्स आती है तो तुम कर सकते हो, पर तुम्हें टेंथ तक की मैथ्स आनी चाहिए। कोई भी इंसान जिसको टेंथ तक की मैथ्स आती है उसको मैं फिजिक्स पढ़ा दूंगा। फिजिक्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं, फिजिक्स तो मैं नहीं आती, कोई दिक्कत नहीं है ना, टेंथ तक की मैथ्स आनी चाहिए। तो किस लेवल पे हमको करना चाहिए, हम्म बताओ किस लेवल पे हमको करना चाहिए, किस लेवल पे करना चाहिए बताओ। देखो समझो, ये कोई नहीं बता सकता अगले साल का पेपर कैसा आएगा। जितने भी यूट्यूबर बना के डाल रहे हैं ऐसा आएगा, इसी आएगा, सब फर्जीवाड़ा है, प्योर फर्जी, हंड्रेड परसेंट फर्जी, प्योर फर्जी, और तुम्हारे समय की बर्बादी, किसी को नहीं पता। अरे एनटीए को खुद नहीं पता, जो पेपर बनाने वाला है उसको खुद नहीं पता। तो बात क्या है, अगर तुम आसान पेपर की तैयारी करके जा रहे हो तो तुम जुआ खेल रहे हो। जैसे 2020 में आसान पेपर आ गया था, 2021 में सब आसान आसान पढ़ा रहे थे, तबीयत खराब हो गई पेपर देख के बच्चों की तबीयत खराब हो गई थी, लिटरली बता रहे बच्चों के मैसेज आ रहे थे, और हमारे बच्चे फोड़ के आए थे यहाँ पे, फोड़ के दबा के फोड़ा था 2021 का पेपर। क्यों? क्योंकि देखो फर्क नहीं पड़ता। देखो तुम्हारी तैयारी अगर इस हिसाब से हो रही है कि आसान पेपर आएगा तो मैं कर दूंगा और डिफिकल्ट पेपर आएगा तो मैं नहीं कर पाऊंगा, तो खत्म हो तुम, तो तुम खत्म हो बेटा। तुम अपने जीवन के साथ जुआ खेल रहे हो, तुम अपने करियर के साथ जुआ खेल रहे हो। जो तुम्हारे जीवन का सबसे बड़ा सपना है, जो तुम्हारे जीवन का सबसे बड़ा ड्रीम है, जो डॉक्टर बनने का ड्रीम है, आईआईटीएन बनने का ड्रीम है, जुआ खेल रहे हो बेटा। <laughs> जुआ खेल रहे हो तो बेटा <laughs> फिर तो खत्म होने वाले हो। फिर तैयार है ना पेपर में जाके तबीयत खराब होने वाली है तुम्हारी भी। <laughs> और फिर याद आएगा घर पे जाएंगे तो पापा पिटाई लगा रहे होंगे, पेपर में बैठे ही चालू हो जाएगा ना। तो बेटा ऐसा है कि पेपर कैसा आए, हमारा हमारी प्रिपरेशन को फर्क ही नहीं पड़ना चाहिए पेपर कैसा आएगा, चाहे पेपर इतना आसान है चाहे इतना डिफिकल्ट है, हम दोनों को फोड़ के ना आए। अगर हमारी तैयारी इस लेवल पे है अगर हमारी तैयारी इस लेवल पे है कि पेपर कैसा भी आए मैं दोनों को फोड़ के आऊंगा, तो तुम्हारी तैयारी, वरना तुम्हारी कोई तैयारी नहीं है, और हम उसी लेवल पे पढ़ेंगे। तो आसान आसान चाहिए तो यूट्यूब पे चल रहा है, खेल चल रहा है, जाके खेलो, है ना। यहाँ पे हिम्मत वाले ही बैठे हैं, यहाँ पे हिम्मत वाले ही बैठे हैं ना। वैसे भी है ना, मैं बता रहा हूँ, अगर तुमने काइनेमेटिक्स सर्वाइव कर ली मेरी, अभी मैं Basic Maths पढ़ाऊंगा, फिर वेक्टर, फिर काइनेमेटिक्स। काइनेमेटिक्स में 50% फिल्टरिंग हो जाती है। जिस बच्चे ने काइनेमेटिक्स सर्वाइव कर ली, तुम कहीं ना कहीं 10,000 के अंदर हो, हाई चांसेस है नीट में तुम्हारी रैंक 10,000 के अंदर है। देखते कितने लोग सर्वाइव कर पाते हैं, पर आसान आसान नहीं होगा यहाँ पे, ध्यान रखना। इसको देखो, एक ब्लू कलर दिख रहा है, ये मॉडर्न फिजिक्स का 25% पेपर 45 नंबर से नीट 2020 में 45 नंबर सिर्फ मॉडर्न फिजिक्स से थे। 2021 में 16% क्वेश्चन, 2022 में 22%, 16% 23 में। तो इसलिए जो ट्वेल्थ में अपना इलेवन ट्वेल्थ पैरेलल चलेगा। ट्वेल्थ के लिए मैं सबसे पहले मॉडर्न फिजिक्स स्टार्ट करूंगा, क्योंकि सबसे कम समय में तैयार होता है, सबसे ज्यादा नंबर देता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और फिजिकल केमिस्ट्री भी इसमें कॉमन होती है। इसकी लिंक तुम्हें टेलीग्राम पे मिल जाएगी, ठीक है, याद रखना। मेरे हर रोज क्लास की लिंक तुम्हें टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी, है ना, ठीक है। चलो भाई, ये बेसिक सी कहानी तुम्हें बता दी, करें शुरुआत, करें शुरुआत ट्रिग्नोमेट्री की। खैर अभी ये नहीं होने वाला है ना, डिंग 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 डिंग। चलो भाई, ट्रिग्नोमेट्री की शुरुआत करते हैं Basic Maths की। नहीं, I don't save it. ये सारी पीपीटी तुम्हें मिल जाएगी ना टेलीग्राम पे सारी, कहाँ है Basic Maths. चलो भाई, Basic Maths की शुरुआत करते हैं, आ जाओ। ट्रिग्नोमेट्री, तो आज की क्लास में हम ट्रिग्नोमेट्री करने वाले हैं, ठीक है भाई। पूरे में यूज होती है, इसके बिना तुम कुछ नहीं कर सकते। क्या हो गया ब्रो, चल क्यों नहीं रहा यार ये? है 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 अब चल रहा है <laughs> अब चल रहा है भाई। <laughs> तो देख लो, तो सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्री एक क्लास, I think मैंने इस पे वीडियो बना के डाल दिया था ना, एक क्लास आज की क्लास अपनी ट्रिग्नोमेट्री हो सकता है कल तक ही जाए, क्योंकि अपना आधा घंटा ओरिएंटेशन में चला गया है। अप्रोक्सीमेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, binomial approximation, trigonometric approximation and exponential approximation. Physics में अप्रोक्सीमेटेड मैथ्स ज़्यादा यूज होती है, सबको अप्रोक्सीमेशन की फीलिंग आनी चाहिए। स्लोप स्ट्रेट लाइन अराउंड दो क्लास, एक से दो क्लास है ना, डिपेंड करेगा, वन टू टू है ना। Conic section long and graph, इसमें अराउंड दो क्लास चली जाएंगी अपनी, है ना। Differentiation three, three classes, integration three classes. फिर बताएं कैलकुलस और बेसिक मैथमेटिक्स का यूज पूरी फिजिक्स में और काइनेमेटिक्स में कैसे होगा, अराउंड वन क्लास है ना। ये पीपीटी मिल जाएगी, ये Basic Maths का बस मैं स्ट्रक्चर बता रहा हूँ। इसके बाद हम वेक्टर स्टार्ट करेंगे ट्वेंटी नाइन्थ जून से, ना, हम वेक्टर स्टार्ट करेंगे ट्वेंटी नाइन्थ जून से। हम्म आ जाओ भाई, degree and radian, degree and radian. चलो भाई शुरुआत करते हैं ना। हाँ भाई कॉपी निकाल लो, नोट्स लिखते हुए चलना है ना, <clears throat> नोट्स लिखते हुए चलना है, कैसे क्या लिखना है वो सब मैं तुम्हें बताता हुए चलूंगा ना, ठीक है। हाँ अच्छा, जिन बच्चों की क्वेरी थी सर आपसे ऑडियो कॉल वगैरह पे कैसे बात कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, तो मैं बता देता हूँ। अनअकैडमी पे स्पेशल क्लासेस होती हैं, वो फ्री क्लासेस होती है ना, तो वहाँ पे आओगे ना तो वहाँ पे आके तुम ऑडियो कॉल पे बात कर सकते हो। मेरा आस्क मी एनीथिंग सेशन होते हैं ना, तो कब होंगे कैसे होंगे भाई सब टेलीग्राम पे मिल जाएगा, इसलिए मैंने कहा टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल पे तुम पूरा कनेक्टेड रहोगे, क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा हर अपडेट टेलीग्राम पे आता है। इन शॉर्ट टेलीग्राम पे कनेक्टेड हो जाओ बस। डिग्री और रेडियन, तो भाई देखो बचपन तक अपन सारी कहानी अपन डिग्री में करते थे ना, ये 90 डिग्री, ये 180 डिग्री, और ऐसे पूरा घूम जाओ तो 360 डिग्री है ना, 360 डिग्री है ना। अब से अपन को कहानी बदल के डिग्री से रेडियन में करनी है, अपन को अपनी कहानी अब से बदल देनी है। और क्या करना है, अपन को अपनी कहानी डिग्री की जगह रेडियन में करनी है। जैसे 180 डिग्री तुम्हारा कितना होता है, 180 डिग्री होता है तुम्हारा पाई रेडियन। 180 डिग्री कितना होता है तुम्हारा पाई रेडियन, ये ध्यान रखना है। जैसे किलोमीटर, जैसे डिस्टेंस मेजर करने के कई यूनिट है, किलोमीटर है, मीटर है, इंच है, फीट है, ऐसे ही भाई एंगल के भी यूनिट है। पूरी फिजिक्स में अपन हमेशा रेडियन यूज करेंगे, हमेशा हमेशा, मतलब हमेशा ये ध्यान रखना, ठीक है। तो 180 डिग्री पाई रेडियन के बराबर होता है। तो मुझे बता दो 90 डिग्री किसके बराबर होगा? ये बस तुम्हारी खुशी के लिए, इसको पेपर में बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, ऐसे तुम्हारी खुशी के लिए देख के खुश हो जाओ। ये ये लिखते चलो ना, ये लिखने की, ये बनाने की जरूरत नहीं है नोट्स में, ये जो मैं लिख रहा हूँ बस वो लिखते हुए चलो। 90 डिग्री मतलब क्या हो जाएगा तुम्हारा, pi by two radian. 90 degree मतलब पाई बाई टू रेडियन, हाँ भाई। और <clears throat> 45 डिग्री मतलब कितना हो जाएगा बताओ, 45 डिग्री, इसको भी आधा कर दे दो, तो इसको भी आधा करो, पाई बाई फोर रेडियन। तो ये पता होना चाहिए हमको ना। 180 को डबल कर दो, 2 से मल्टीप्लाई कर दो, 360 डिग्री कितना हो जाएगा, करो 2 से मल्टीप्लाई, 2 पाई रेडियन, ठीक है। तो एक चक्कर लगाना, एक रिवोल्यूशन का मतलब 360 डिग्री या फिर 2 पाई रेडियन होगा, ये हमको ध्यान रखना है। बिल्कुल बेसिक से अपन शुरुआत करेंगे, ठीक है। अगला 90 को 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 270 डिग्री, 270 डिग्री मतलब 90, 90 और 90, तीन बार 90 डिग्री है ना, three quarter of circle, three quarter of circle. तो 270 डिग्री 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर पे आ जाएगा 3 पाई बाय 2 रेडियन। बेसिक सी बातें, सबको समझ में आ रहा है, बेसिक सी बातें, ठीक है, चलो अच्छी बात है। और और भाई बताओ, 180 को 3 से डिवाइड करो, 180 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 60 आएगा, 60 डिग्री। तो पाई को भी 3 से डिवाइड करेंगे तो 60 degree is pi by 3 radian. तो बस बेसिक ही कहानी है जो हमको पता होनी चाहिए, बेसिक सी कहानी है जो हमको पता होनी चाहिए ना। तो कभी अब से हम पाई बाई थ्री बोलेंगे, मैं बोलूंगा कॉस पाई बाई थ्री, तो तुम बोलोगे वन बाई टू ना। इंडीड इतना इस तरह से दिमाग में बैठ जाना चाहिए कि तुम पाई बाई थ्री को डिग्री में भी कन्वर्ट ना करो। तुम ऐसे नहीं करो cos pi by three is cos sixty degree which is one by two, नहीं, सीधा यहीं से आना चाहिए। मतलब कहानी ही बदल देनी है, अब रेडियन में ही बातें करनी है, अब बातें हमको रेडियन में ही करनी है।
है ना। हाँ, भाई जितने भी बच्चे बैठे हैं सबको नोट्स बनाने, ऑब्वियस ही बात है, पढ़ रहे हैं तो नोट्स बनानी है तुमको, ये पूछने वाली क्या बात है, भूल जाओगे भी नहीं, नहीं तो। 60 को 2 से डिवाइड कर दो, 60 को 2 से डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा, 60 को 2 से डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा, 30 degree, pi by six radian, pi by six radian. Basic सी कहानी, बस इतना याद रखना है और कुछ नहीं, ठीक है। बड़े आगे छाप लिए नोट्स, जिन्होंने छाप लिए बहुत अच्छी बात है, जो नहीं छाप पाए, जिन्होंने छाप लिए बहुत अच्छी बात है, जो नहीं छाप पाए नोट्स टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, घर पे जाके छाप लेना। 70 टू 80% नोट्स तुम क्लास में लिख पाओगे, 100% नोट्स लिखने का मैं तुम्हें समय ही नहीं दूंगा, क्योंकि क्लास का पहला पर्पस है अच्छे से अच्छे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करना और चीजों को समझना। पर ऐसा भी नहीं कि कोई बिल्कुल आलसियों की तरह बैठ गए कि लिख ही नहीं रहे, समय बर्बाद भी नहीं करना भैया, 24 घंटे बहुत कम होते हैं। जब तुम कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हो तो रोना यही होता है कि साला समय नहीं है, समय खत्म हो जाता है, दिन चालू होकर खत्म हो जाता है, होमवर्क ही नहीं हो पाता। तो समय अपन को यूटिलाइज करना है, तो 70 से 80% नोट्स क्लास के अंदर हर बच्चा लिखेगा, ठीक है। आलसी भी नहीं बनना कि आलसियों की तरह बैठे हैं, ठीक है। आ जाओ भाई, ये बेसिक सी टेबल है, इसको फुल कर लेते हैं ना, है ना। वैसे ट्रिग्नोमेट्री की मैंने एक क्लास अभी ली भी थी रिसेंटली, है ना, पर कोई नहीं, ये अपनी पूरी सीरीज है, इसमें सब कुछ पढ़ेंगे अपन। अच्छा एक चीज बता देता हूँ ना, फिजिकल वर्ल्ड, फिजिकल वर्ल्ड के दो लेक्चर मैंने ऑलरेडी ले चुका हूँ, है ना, तो उसको मैं सीरीज में नहीं पढ़ा रहा, पर वो देख लेना इसी चैनल पे तुम्हें जाके मिल जाएंगे ना, लिख देना फिजिकल वर्ल्ड प्रतीक जैन वगैरह, है ना, मिल जाएंगे। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा, अभी बोल देता हूँ, है ना, ठीक है, अभी बोल देता हूँ, तो वो भी देख लेना, क्योंकि भाई वो इंपॉर्टेंट है। फिजिकल वर्ल्ड में तुम्हें दो तीन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जैसे फंडामेंटल फोर्सेस वगैरह के बता रखे हैं ना, तो वैसे मैक्सिमम लोग देख चुके होंगे, जिन्होंने नहीं देखा देख लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत कुछ डलवा दूंगा, है ना। अगले क्लास की लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और टेलीग्राम पे भी मिल जाएगी, है ना। मैं बोल देता हूँ, जो मेरे फिजिकल वर्ल्ड के लेक्चर मैंने दो लेक्चर लिए थे ना, तो उनकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल देना इस वीडियो के, और मुझे सेंड कर देना एक बार लिंक वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। Sir is Karan batch and Prachand batch same? Karan batch में जो फिजिक्स का पार्ट है उसको अपन प्रचंड फिजिक्स बोल रहे हैं, ठीक है, ठीक है, चलो अच्छी बात है। बाकी टेलीग्राम पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, मैंने कहा ना टेलीग्राम पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, you will get all the information on Telegram, ठीक है। चलो आ जाओ, बेसिक ट्रिग्नोमेट्री है ना, आ जाओ भाई ना। तो देखो इतनी तो अपन ने पढ़ी होती है, <clears throat> इतनी तो अपन ने पढ़ी होती है, 90 डिग्री तक की कहानी तो हमने बचपन में पढ़ी हुई है, टेंथ क्लास तक पढ़ लेते ना ये वाली कहानी, नहीं पढ़ी, मक्कारी मार रहे थे, कोई नहीं, बता देते हैं ना, बता देते हैं। पर अब अपन को आगे की भी कहानी समझनी है, अब अपन को आगे की भी कहानी समझनी है, ठीक है। सबसे पहले sine theta, cos theta, tan theta, cot theta क्या होता है भाई? रेशो होते हैं ट्राइंगल के। ट्राइंगल के क्या होते हैं ये? रेशो होते हैं, है ना। जैसे जैसे मान लो एक ट्राइंगल बना लेते हैं ना, एक ट्राइंगल बना देते हैं अपन, ठीक है, एक ट्राइंगल बना देते हैं अपन। तो ये एंगल मान लो थीटा है, ठीक है, इसकी अपोजिट वाली साइड को परपेंडिकुलर बोल देते हैं, इसको बेस बोल देते हैं, हाइपोटेन्यूज बोल देते हैं। अब सोचो ये तीन साइड्स हैं तुम्हारे पास, है ना, तुम्हारे पास तीन साइड्स हैं, परपेंडिकुलर, बेस एंड हाइपोटेन्यूज।
इन तीन साइड से तुम कितने रेशो बना सकते हो, इन तीन साइड से तुम कितने रेशो बना सकते हो। जैसे मैं पी को एच से डिवाइड कर सकता हूं, किसी को किसी से भी डिवाइड कर दो, तुम्हारी मर्जी है। पी को एच से डिवाइड कर सकता हूं, मैं बी को एच से डिवाइड कर सकता हूं, है ना, मैं पी को बी से डिवाइड कर सकता हूं, राइट। तीन रेशो बन गए। क्या और पॉसिबल है? हाँ है। इनका उल्टा कर दो, रेसिप्रोकल कर दो। जैसे पी को एच से करा था, अब तुम एच को पी से डिवाइड कर दो, इसका रेसिप्रोकल। तुम एच को बी से डिवाइड कर दो, तुम बी को पी से डिवाइड कर दो। छह रेशो पॉसिबल है, इससे ज्यादा नहीं लिख सकते। दमे तो लिख के दिखा दो, दमे तो लिख के दिखा दो, इससे ज्यादा नहीं लिख सकते, है ना भाई। मुझे यही देख के दुखी हो जाता है, ऐसे कमेंट पढ़ के ना दुख हो जाता है। अब एक बच्चा लिख रहा है कमेंट में, सर डेली क्लास होगी। अभी यार मैंने पूरा स्केड्यूल बताया है बेटा। देखो कोई बच्चा लेट आया है ना, तो अभी बेटा आराम से पढ़ाई करो, है ना। तुमने बीस मिनट की क्लास मिस कर दी है, बीस मिनट आधे घंटे की, उसकी बेटा रिकॉर्डिंग देखना, मैंने पूरा डिटेल में बता दिया। जो बच्चे अभी नए ज्वाइन करे ना लाइव में, बेटा पूरा डिटेल में बता दिया है। और लाइक कर दो यार। हाँ, तो पी और एच को क्या बोलते हैं अपन? What do we call P by H? P by H को हम क्या बोलते हैं? तो इसको कुछ नाम देना था। छह रेशो है, छह से ज्यादा तुम लिख नहीं सकते, दमे तो लिख के देख लो। छह रेशो है, अब इनको कुछ नाम देना था, अब तुम कुछ भी नाम दे सकते हो इनको, पप्पू बोल दो, कप्पू बोल दो, कुछ भी तुम्हें जो नाम देना। छह रेशो है, छह को छह नाम दे सकते हैं ना। तो लोगों ने जो नाम दिए वो मैं बता देता हूँ, बाकी तुम कुछ भी नाम दे सकते हो इसको। पानी पी लो भाई, भाई पानी पीना भूल जाते हो तुम लोग। चलो सब लोग पानी पी लो जल्दी से, बोतल से पियो जल्दी, पानी पी लो भाई थोड़ा, आ जाओ भाई। हम्म, तो पी बाई एच को अपन बोलते हैं भाई sine theta. P by H को अपन क्या बोलते हैं? Sine theta. चलो अभी साइन लिख देते हैं, थीटा अभी चलो भाभी वो भी बताएंगे थीटा क्यों लिखते हैं। चलो पी बाई एच रेशो को हमने नाम दे दिया साइन, बी बाई एच को हमने नाम दे दिया कॉस, पी बाई बी को हमने नाम दे दिया टेन, ये हमने नाम दे दिए, ठीक है। अब जो इसका उल्टा है एच बाई पी, उसको नाम दिया हमने कोसेक। क्या नाम दिया भाई? कोसेक। एच बाई बी को हमने नाम दिया सेक, पूरा नाम होता है सीकेंट, शॉर्ट में सेक। बी बाई बी इसका उल्टा, इसको नाम दिया भाई कॉट। तो छह रेशो थे, हमने उनको छह नाम दे दिए। छह रेशो थे, हमने छह नाम दे दिए। अब एक डाउट आता है यार, इधर पे थीटा क्यों लिखते हैं हम, इस तरह से क्यों लिखते हैं कि साइन थीटा कॉस थीटा, ये थीटा का क्या मतलब है यार, ये समझ में नहीं आता ना। जैसे लिखते हैं ना साइन थीटा, अब ये थीटा क्यों लिखा? तो इसका मतलब होता है फंक्शन। अब तुम कहोगे सर फंक्शन मतलब, तो ये वर्ड लिख लो क्योंकि ये वर्ड मैं बहुत यूज करूंगा ना, ये मैथ्स का टर्म है फंक्शन, इसको मैं बहुत यूज करूंगा, तो इसका मतलब समझो। फंक्शन मतलब होता है डिपेंड करना, डिपेंड करना। जैसे अगर मैं बोलूं कि y x का फंक्शन है तो उसका मतलब है डिपेंड, y x पे डिपेंड करता है, मतलब x को चेंज करेंगे तो y change हो जाएगा, है ना, डिपेंडेंट है, y x पे डिपेंडेंट है फंक्शन, मतलब है ना, एक है ना, अपने लिए ये वाला मीनिंग काफी है ना, है ना। तो जैसे हम बोल रहे हैं इसको साइन थीटा, इसका क्या मतलब है? ये जो रेशो है पी और एच का रेशो, वो थीटा का फंक्शन है, मतलब वो सिर्फ और सिर्फ थीटा पे डिपेंड कर रहा है। इसका मतलब है कि अगर मैं P और H को चेंज कर दूं सच that theta change ना करे तब भी रेशो सेम रहेगा। तुम कहोगे सर समझ नहीं आ रहा, रुको दिखाते हैं। मान लो मैंने परपेंडिकुलर की लेंथ बढ़ा दी, बेस की वही रखता हूं मान लो, है ना, परपेंडिकुलर की लेंथ बढ़ाई मैंने, ऐसे नहीं, अरे ये क्या हो गया, थीटा सेम रख के बढ़ानी है अपन को, अपन को इस तरह से बढ़ानी, थीटा सेम रहे। मान लो ये देखो हाइपोटेन्यूज मैंने ऐसा कर दिया, बेस मैंने ऐसा कर दिया और परपेंडिकुलर देखो मैंने तीनों की लेंथ बढ़ा दी, पर थीटा देखो अभी भी सेम है। येलो वाला ट्रायंगल देखो, मैंने ट्रायंगल में परपेंडिकुलर की भी लेंथ बढ़ा दी, एच की भी लेंथ बढ़ा दी, बेस की भी लेंथ बढ़ा दी, थीटा सेम है। अब ये व्हाइट वाला ट्रायंगल जो है पी बाय एच, इसका जो रेशो होगा वही येलो वाले ट्रायंगल का भी रेशो होगा। तुम कहोगे कैसे? घर पे जाना, चांदा लेना, एक चांदा प्रोटेक्टर होता है, उससे ट्रायंगल बनाना, एक एक सेम एंगल के दो ट्रायंगल बनाना, फिर स्केल लेना, एक रुपए का स्केल आता है जो मार्केट से, वो खरीदना, ये वाली लेंथ मेजर करना, ये वाली लेंथ मेजर करना, रेशो निकालना, फिर ये वाली लेंथ मेजर करना, ये वाली लेंथ मेजर करना, रेशो निकालना, तुम देखोगे सेम आएगा। मतलब ये जो रेशो है वो सिर्फ और सिर्फ थीटा पे डिपेंड कर रहा है। पी और एच को चेंज करने पे भी चेंज नहीं होगा जब तक थीटा चेंज नहीं होगा, मतलब ये एंगल का फंक्शन है। हाँ, अगर मैं थीटा चेंज कर दूंगा तो फिर रेशो चेंज कर जाएगा, ये तुम खुद से करके भी देख सकते हो। अगर मैं थीटा चेंज कर दूंगा तो ये रेशो चेंज कर जाएगा, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ थीटा पे डिपेंड करता है, इसलिए हम लिखते हैं साइन थीटा। इसलिए जब अपन बोलते हैं साइन थर्टी डिग्री हाफ, तो हमें उस समय उसमें यह पता करने की जरूरत नहीं है कि ट्राइंगल में परपेंडिकुलर की लेंथ कितनी है, बेस की लेंथ कितनी है, कुछ भी हो। अगर मैं बोल दूं साइन थर्टी डिग्री तो वो वन बाई टू ही होगा। तुम बना के देखना, घर पे जाके एक थर्टी डिग्री का ट्राइंगल बनाना, बहुत सारे ट्राइंगल बनाना थर्टी डिग्री एंगल के, सब में परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज की लेंथ अलग अलग लेना, पर ट्राइंगल का एंगल थर्टी डिग्री हो ये ध्यान रखना। तुम देखोगे सब में रेशो हाफ निकल के आएगा, सब में रेशो हाफ निकल के आएगा। इसलिए हम इसको ऐसे लिखते हैं साइन थीटा, क्योंकि ये थीटा पे डिपेंड कर रहा है। इंडीड सिर्फ यही वाला रेशो नहीं, जितने रेशो है सारे के सारे रेशो तुम्हारे थीटा पे डिपेंड कर रहे हैं। Sine theta, cos theta, tan theta, जब तक थीटा चेंज नहीं होगा तब तक ये रेशो चेंज नहीं करने वाले। Cosec theta, sec theta, cot theta, ये ध्यान रखना भैया ना, ये बेसिक सी बात है, बिल्कुल ध्यान रखना, टेंथ में भी बच्चे पढ़ते हैं, याद रखना। ये रेसिप्रोकल है। जैसे कोसेक थीटा क्या है तुम्हारा, ध्यान से देखोगे तो cosec theta is one by sine theta, सेक थीटा क्या है तुम्हारा, ध्यान से देखोगे तो sec theta is one by cos theta. Cot theta क्या है तुम्हारा, कॉट थीटा ध्यान से देखोगे तो one by tan theta. I think ये चीज सबको दिख रही है, मुझे ज्यादा बोलने की आवश्यकता है नहीं, बेसिक सी बातें हैं ये सारी, है ना। टेन थीटा की बात करूं तो अगर तुम एक चीज और नोटिस कर सकते हो टेन थीटा के बारे में, है ना, टेन थीटा के बारे में एक चीज और नोटिस की जा सकती है, है ना। देखो टेन थीटा के बारे में एक चीज और नोटिस की जा सकती है क्या, कि अगर मैं साइन को कॉस से डिवाइड करूं तो पी बाई बी आएगा, एच और एच कट जाएगा। मतलब मैं टेन थीटा को, मतलब मैं टेन थीटा को sine theta by cos theta भी लिख सकता हूं। बिल्कुल basic, I know you all know this, पर कोई नहीं है। मैंने कहा था जब अपन जीरो लेवल से पढ़ेंगे तो सब कुछ बिल्कुल जीरो से करेंगे, जिसका जो मिस है सीखते हुए चलो, जिसका भी जो भी मिस था सीखते हुए चलो, कहीं कुछ नहीं गड़बड़ होने देंगे, ठीक है। ये बेसिक सी बात थी ना। अब कुछ जनरल फॉर्मूले होते हैं, मैं उनका प्रूफ नहीं करूंगा, पर तुम्हें पता होने चाहिए। जैसे साइन ऑफ 90 माइनस थीटा, लिखते हुए चलना सब लोग नोट्स, कॉस थीटा होता है। ये बहुत बेसिक सा फॉर्मूला सबको पता होना चाहिए। Cos of 90 minus theta, I know सबको पता है ऑलरेडी, पता है, पर लिखते हुए चलो, रिवाइज कर लेना है। Sine of 90 minus theta cos theta होता है, कॉस ऑफ 90 माइनस थीटा हमारा साइन थीटा होता है। सबको पता होना चाहिए हमें, ना, सबको पता होना चाहिए वाली चीज, ठीक है। मतलब इनको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। थीटा और 90 माइनस थीटा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल मतलब जिनका सम 90 डिग्री हो। अगर एक 30 है दूसरा 60 है, अगर एक 45 है तो दूसरा 45 है, अगर एक 60 है तो दूसरा 30 है, एक 20 है तो ये 70 है, है ना, जिनका सम 90 डिग्री हो। तो साइन और कॉस की कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे वैल्यू बराबर होती है। कहीं किसी को डाउट है तो पूछ लेना, बाकी मैं उनको आराम से ही कर रहा हूं, ठीक है। आ जाओ, चलो आ जाओ, अब अपन इसको भरना चालू करते हैं ना, हम्म, भरना चालू कर रहे हैं ना, ठीक है। क्या रे <clears throat> सर ये ना ऐसे पढ़ा है लाइक पीएचबी, पढ़ बेटा पढ़, हार्ड हार्ड बुक। देखो बेटा मेरी बात सुनो, जो बच्चे ये कर रहे हैं ना, ये जो पढ़े बेटा पढ़ हार्ड, बेटा बाहर हो जाओ थोड़ा क्लास से, सीरियसली बेटा ऐसी हरकतें इस क्लास में ना दो, ऐसा है, बाहर हो जाओ जल्दी से क्लास से, है ना। ये सब अपन यहाँ पे नहीं करने वाले है ना। हो गया हंसी मजाक के दिन खत्म, अब रैंक लानी है नीट में, है ना भाई। इस कमेंट को तुमने इतनी बार कर दिया, चलो आ जाओ, करते वही से भरते हैं ना, आ जाओ। तो साइन जीरो डिग्री की वैल्यू चाहिए अपन को, साइन जीरो डिग्री की वैल्यू चाहिए। तो सबको पता है साइन जीरो डिग्री जीरो होता है, पर कैसे कैसे होता है साइन जीरो डिग्री जीरो? थोड़ा सा अपन समझते हुए चलेंगे चीजों का ना, जब अपन पढ़ रहे हैं तो थोड़ा समझते हुए चलेंगे चीजों का ना। मैं एक स्लाइड ऐड कर देता हूँ यहाँ पे, रुको, ठीक है, ताकि समझा पाऊँ। कीप हम्म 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 हम्म, अच्छा इसके पीछे एडेड है स्लाइड, हाँ इसको इसको यूज कर लेते रुको, कोई बात नहीं। देखो चलो देखो मैं बताता हूँ तुम्हें क्या करते हैं अपन। देखो एक ट्रायंगल बना लेता हूँ मैं तुम्हें ना, ट्रायंगल बना लेता हूँ, ठीक है। एक सर्किल बना लिया अपन ने, आर रेडियस का मान लो, इस सर्किल की रेडियस आर है और आर कांस्टेंट है, ठीक है, ठीक है। और मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक ट्रायंगल बना रहा हूँ, यहाँ से एक लाइन ऐसी डाल रहा हूँ, इसको अपन बोल देते हैं वाई, और एक लाइन ऐसे डाल रहा हूँ, इसको अपन बोल देते हैं एक्स, ठीक है। और ये हमारा थीटा है, ठीक है। अगर मैं थीटा चेंज करूंगा, यहाँ पे क्या हो गया, हाइपोटेन्यूज हमारा हमेशा रेडियस रहेगा और वो कांस्टेंट है। अगर मैं थीटा को चेंज भी कर दूं, जैसे इसको ऐसे घुमा दूं, एक नया ट्रायंगल बना दूं मान लो, है ना, ये जैसे एक नया ट्रायंगल बना दूं, देखो, और ग्रीन कलर का ट्रायंगल बना दिया, तो देखो एक्स और वाई की लेंथ चेंज हो गई, है ना, एक्स की लेंथ कम हो गई, वाई की लेंथ बढ़ गई, पर हाइपोटेन्यूज की लेंथ कांस्टेंट है ना, क्योंकि सर्किल की रेडियस कांस्टेंट होती है। तो मैंने यहाँ पे दो ट्रायंगल बना रखे हैं, एक ग्रीन कलर से बनाया, एक येलो कलर से बनाया, ध्यान से देखो, है ना। मैंने यहाँ पे दो ट्रायंगल बनाए हैं, एक ग्रीन कलर से बनाया है, एक येलो कलर से बनाया है, थीटा अलग अलग है दोनों का, दोनों का थीटा अलग अलग है, है ना। देखो मैं बिल्कुल उसी तरीके से पढ़ा रहा हूँ। देखो क्या हुआ था, जब मैं खुद ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाता इलेवंथ क्लास में ना, तो भाई मुझे क्लास में समझ में नहीं आ रही थी जो भी टीचर पढ़ा रहे थे। फिर एक किताब आती है एस एल लोनी, ट्रिग्नोमेट्री की सबसे अच्छी किताब है पूरी दुनिया की, एस एल लोनी, भाई अपन ने उससे सीखी थी। तो उन्होंने जैसे समझाई मैं वैसे ही तुमको समझाऊंगा चीजें, जैसे उन्हें समझाई थी वैसे ही मैं तुमको समझाऊंगा। आ जाओ भाई। तो देखो दो ट्रायंगल है, मैं फिर से दिखाता हूँ, येलो कलर से बना रखे हैं। एक देखो येलो कलर का ट्रायंगल है, परपेंडिकुलर को वाई बोल रहे हैं, है ना, बेस को एक्स बोल रहे हैं। परपेंडिकुलर अपना वाई है, ये वेरिएबल है, बेस अपना एक्स है, ये भी वेरिएबल है, ठीक है। बेस और हाइपोटेन्यूज तुम्हारे वेरिएबल है, ठीक है। और ये कोऑर्डिनेट्स है ना, जैसे इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट एक्स, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई है, है ना, है ना। तो ये कोऑर्डिनेट्स है तुम्हारे, I think इतना पता होगा, ये एक्स एक्सिस है तुम्हारी, ये वाई एक्सिस है, ठीक है। ये एक सर्कल बना दिया आर रेडियस का। फिर एक ट्रायंगल हमारा ग्रीन कलर का बना है, ग्रीन कलर के ट्रायंगल का थीटा ज्यादा है, ग्रीन कलर का जो ट्रायंगल बोल रहा हूं मैं, हाँ ट्रायंगल ही तो है, सही बात है, है ना। ग्रीन कलर का जो ट्रायंगल बना है उसका थीटा ज्यादा है, दोनों राइट एंगल ट्रायंगल है, पर येलो और ग्रीन कलर के ट्रायंगल में कॉमन क्या है, हाइपोटेन्यूज दोनों का कांस्टेंट है, क्योंकि रेडियस है, हाइपोटेन्यूज इज द रेडियस, तो हाइपोटेन्यूज दोनों का कांस्टेंट है। यहाँ पे हाइपोटेन्यूज में कोई दिक्कत नहीं है, हाइपोटेन्यूज में कोई दिक्कत नहीं है, हाइपोटेन्यूज दोनों का कांस्टेंट है। ग्रीन वाले ट्रायंगल का वाई ज्यादा है, परपेंडिकुलर ज्यादा है और उसका बेस कम है, ठीक है। चलो अब मान लेते हैं अपन, सोचो अब यहाँ पे इमेजिन करो, अगर मैं थीटा को जीरो डिग्री कर दूं तो क्या होगा, दिमाग लगाओ, है ना, एक केस कंसीडर करते हैं अपन कि अगर थीटा जीरो डिग्री हो जाएगा तो क्या होगा। सोचो अगर मैं येलो वाला ट्रायंगल का थीटा कम करो, कम करते करते थीटा जीरो कर दूंगा तो क्या होगा, सोचो बाई की लेंथ क्या हो जाएगी। अगर थीटा जीरो कर दूंगा तो देखो ऐसा ट्रायंगल नहीं बन जाएगा, दिमाग लगाओ, थीटा जीरो कर दूं तो चलो ब्लू कलर से बना देता हूं ना, एक लाइन बन जाएगी, इंडीड एक लाइन सी बन जाएगी, थीटा जीरो कर दूं तो एक ऐसी सी लाइन थी दिखेगी तुम्हें। तो देखो अगर थीटा को जीरो करूंगा तो बिल्कुल दिमाग समझते हो चलो चीजों को, तो मेरा जो y है y जीरो हो जाएगा और x मेरा r के बराबर हो जाएगा।
एक्स मेरा आर के बराबर हो जाएगा और है ना, देखो वाई जीरो हो जाएगा और एक्स आर के बराबर हो जाएगा। दिख रहा है, दिख रहा है भाई? थीटा को अगर इस ट्राइंगल का एंगल, येलो वाले ट्राइंगल का एंगल कम करो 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 ऐसे, तो देखो y छोटा होते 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 y खत्म हो गया और x बढ़ते बढ़ते रेडियस के बराबर हो गया। मतलब x तुम्हारा हाइपोटेन्यूज के बराबर हो गया। रेडियस मतलब हाइपोटेन्यूज है ना, हाइपोटेन्यूज तो r के बराबर है ही, हाइपोटेन्यूज तो हमेशा ही r के बराबर रहेगा, हाइपोटेन्यूज तो r के बराबर रहेगा। तो देखो आज साइन थीटा निकालते हैं। साइन थीटा होता है तुम्हारा परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर कितना है यहाँ पे y, और हाइपोटेन्यूज कितना है यहाँ पे h, r के बराबर है, और y कितना है देखो जीरो, देखो जीरो आ गया। देखो साइन जीरो डिग्री चाहिए था अपन को, अपन को साइन जीरो डिग्री की वैल्यू निकालनी थी। तो जब थीटा जीरो डिग्री हुआ तो देखो साइन की वैल्यू जीरो हो गई। मुझे बताओ कितने लोगों को बात समझ में आ रही है, मुझे बताओ कितने लोगों को बात समझ में आ रही है, अगर कोई डाउट आ रहा है तो बता दो। हम्म बताओ भाई, क्या वाली बात समझ में आ रही है तुमको? अगर साइन थीटा अपन कर रहे हैं, अगर y को जीरो कर देंगे, अगर y को जीरो कर देंगे तो zero by r, zero by anything is zero, तो साइन जीरो डिग्री जीरो आ गया। ये वैल्यू अपन ने लिखी थी ना यहाँ पे, कहाँ गया ये वैल्यू? तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो आ गई। ठीक है, आ जाओ और निकालते हैं, आ जाओ। जैसे अच्छा कॉस की भी वैल्यू निकाल लेते हैं, आ जाओ कॉस जीरो डिग्री भी निकाल लेते हैं। आओ, कॉस क्या होता है तुम्हारा, कॉस थीटा क्या होता है? बेस बाय हाइपोटेन्यूज। बेस हमारा एक्स के बराबर है, है ना। अब देखो एक्स की वैल्यू यहाँ पे आर के बराबर है और हाइपोटेन्यूज की वैल्यू भी आर के बराबर है। देखो ब्लू वाला ट्रायंगल देखो ना, इंडीड अब ये ट्रायंगल नहीं रहा है क्योंकि थीटा जीरो हो गया है, वन। अपन पढ़ते हैं ना कॉस जीरो डिग्री वन होता है, देखो हमने प्रूव कर दिया, हमने प्रूव कर दिया कि कॉस जीरो डिग्री वन होता है। एक कॉस जीरो डिग्री, ये नहीं, ये गलत लिख दिया, साइन जीरो डिग्री जीरो है और कॉस जीरो डिग्री वन है हमारा। ठीक है, इसी तरह अपन टेन भी निकाल सकते हैं। टेन थीटा क्या है? Tan theta is nothing but sine theta by cos theta, या फिर टेन थीटा तुम सीधा सीधा लिख सकते हो परपेंडिकुलर बाय बेस। परपेंडिकुलर तुम्हारा देखो क्या है, परपेंडिकुलर तुम्हारा वाई है विच इज जीरो, बेस कितना है तुम्हारा, बेस तुम्हारा एक्स है which is r, again zero by r is zero. देखो तो जब थीटा जीरो डिग्री है तो साइन थीटा भी जीरो हो जाएगा और टेन थीटा भी जीरो हो जाएगा। देखो साइन थीटा भी जीरो हो जाएगा और टेन थीटा भी जीरो हो जाएगा। तो ये भी हमारा जीरो निकल के आगे कहाँ गया, ये देखो अपना टेन थीटा भी अपना जीरो निकल के आ गया। ठीक है, इसी तरह तुम कोई भी वैल्यू निकाल सकते हो ना, है ना। चलो 90 वाली निकलवाते हैं, 90 वाली निकलवाते हैं, आ जाओ एक और निकालते आ जाओ, है ना। अगर कहीं भी डाउट है तो भाई पूछ लेना, क्योंकि अपन को समझते हुए चलना है। अगर मान लो थीटा को मैं 90 डिग्री ले लूं, थीटा को 90 डिग्री कैसे लूंगा सोचो। ये येलो वाला ट्रायंगल देखो, इसका थीटा बढ़ाते जाओ, तो क्या हो जाएगा, थीटा को मैं बढ़ाऊंगा तो देखो एक्स कम होगा और वाई बढ़ेगा, मतलब ऐसा से एक दिखेगा, ऐसा एक रेड सी लाइन दिखेगी, ये वाले ऐसी सी लाइन दिखेगी हमको। थीटा को 90 पे करने पे ऐसी सी लाइन दिखेगी, इसका इसका एंगल 90 डिग्री है जो रेड कलर से मैंने दिखाई है। थीटा को 90 करने पे ऐसी सी लाइन दिखेगी, मतलब थीटा को 90 करने पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा, ये कम होते होते एक्स की वैल्यू तुम्हारी जीरो हो जाएगी और वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वाई की वैल्यू रेडियस के बराबर हो जाएगी, आर के बराबर, वाई की वैल्यू आर के बराबर हो जाएगी और एच तो आर है ही। देखो थीटा को 90 करने पे ये हो जाएगा, थीटा को 90 करने पे ये हो जाएगा, आयरा एक्स आर कैसे है, अगर तुम पॉइंट यहाँ पे ले लोगे, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट आर नहीं होगा और वाई कोऑर्डिनेट जीरो नहीं होगा, तो एक्स की वैल्यू आर नहीं है। बताओ अगर ये पॉइंट ऐसे ऐसे घुमाते घुमाते यहाँ पे लाएंगे तो एक्स कोऑर्डिनेट आर नहीं हो गया, ये डिस्टेंस, ये सर्किल है ना, सर्किल का सेंटर से आर डिस्टेंस होता है ना, ये तो सर्किल है भाई, सर्किल की रेडियस आर होती है, तो फिर तो बेटा तुम्हें सर्किल का कॉन्सेप्ट नहीं पता क्या, ये डिस्टेंस आर नहीं होगा अगर ये सर्किल है तो। पहले सर्किल पढ़ के आओ, इसलिए मैंने कहा था कि टेंथ क्लास तक होना चाहिए, है ना, इसे मैं आता टेंथ क्लास तक की भाई मैथ्स आनी चाहिए, बाकी मैं कर लूंगा। टेंथ क्लास तक की मैथ्स तो मैं आती हूँ, बाकी पूरी मैं संभाल दूंगा, तो मैंने जितनी जरूरत है पूरा फील करा के पढ़ाऊंगा ना, चाहे Basic Maths हो ना। इसलिए अपन Basic Maths को ढंग ढंग से पढ़ते हैं, जब अपन Basic Maths ढंग से पढ़ लेते हैं तो फिर फिजिक्स में दिक्कत नहीं आती है ना। नीट के मैक्सिमम बच्चे जो बोल रहे होते हैं कि उनको फिजिक्स में दिक्कत आ रही है, उनकी दिक्कत एक्चुअल में फिजिक्स नहीं होती, उनकी दिक्कत मैथ्स होती है। अगर मैथ्स की दिक्कत खत्म हो जाएगी तो फिजिक्स नीट की बहुत ही आसान है, है ना। तो इसलिए अपन Basic Maths को डिटेल में पढ़ रहे हैं ताकि कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है। चलो तो थीटा को 90 करने पे X zero Y R H R हो गया, है ना। तो अब क्या हो जाएगा भाई अपना, बताओ, अपना साइन थीटा निकालते हैं ना, आ जाओ, साइन थीटा है ना, थीटा अपना 90 डिग्री है, sine theta is perpendicular by hypotenuse, perpendicular is H, hypotenuse is R. X की वैल्यू कितनी है, जीरो, एक्स की वैल्यू जीरो है, नहीं एक्स, अच्छा परपेंडिकुलर अपना वाई है, परपेंडिकुलर वाई है ना, परपेंडिकुलर वाई है अपना, perpendicular is Y not X, perpendicular is Y, perpendicular Y अपना, देखो है ना, this is the perpendicular, perpendicular Y है, और यहाँ पे वाई की वैल्यू कितनी है आर, और हाइपोटेन्यूज की वैल्यू भी आर है। तो देखो साइन 90 डिग्री बन निकल के आ गया, देखो साइन 90 डिग्री बन निकल के आ गया, है ना। देखो भाई इसको फ्लाइट मोड पर डाल देते हैं, है ना, निकल गया ना। तो हमने साइन 90 डिग्री की वैल्यू निकाली है ना। साइन होता है perpendicular by hypotenuse, perpendicular is Y and hypotenuse is R. और जब ये वाला ट्रायंगल है, रेड वाले ट्रायंगल में वाई की वैल्यू आर हो गई, क्योंकि इसका कोऑर्डिनेट क्या होता है, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा आर, इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, यहाँ पे एक्स की वैल्यू जीरो है और वाई की वैल्यू आर है, इसका कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा आर, है ना। बेसिक से कोऑर्डिनेट ही तो लिखे हैं, सर हमने सिर्फ सर्किल ही क्यों नहीं लिया, क्यों लिया, रेक्टेंगल या स्क्वायर क्यों नहीं लिया? पहले तो हमें ट्राइंगल लेना था बेटा, है ना। अब समझाने के लिए, इसको समझाने के एक्चुअल में कई तरीके होते हैं। ये जो चीज़ बढ़ा रहा हूँ ना, sine theta cos theta tan theta, इसको पढ़ाने के कई तरीके होते हैं। तो इसमें क्या कर सकते हैं अपन, बेस समझने के लिए यहाँ पे तीन वेरिएबल है, बेस, हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर। तो हमको किसी एक को कांस्टेंट रखना था समझने के लिए, उससे समझना आसान हो जाता है। जब बहुत सारे वेरिएबल होते हैं ना, तो किसी एक वेरिएबल को कांस्टेंट मान लो, उससे हमारे लिए समझना आसान हो जाता है। तो इसको एक्चुअली समझने के बहुत सारे तरीके हैं, उनमें से एक तरीके से मैं तुम्हें समझा रहा हूं जिसमें मैंने हाइपोटेन्यूज को कांस्टेंट रख लिया। एस एल लोनी ने भी इसी तरीके से समझाया, क्योंकि इस तरीके से हमें बहुत आसानी से समझ में आ जाता है। जब हमने क्या करा, एक सर्किल के अंदर राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, जब हमने एक सर्कल के अंदर राइट एंगल ट्रायंगल बनाया तो हमारा हाइपोटेन्यूज की वैल्यू कांस्टेंट हो गई, तो उससे हमारे लिए समझना आसान है। पर और भी कई तरीके हैं इसको समझने के। This is not the only way, there are many ways of understanding it. मैं तुम्हें बेस कांस्टेंट करके समझा सकता हूं, मैं तुम्हें परपेंडिकुलर कांस्टेंट करके समझा सकता हूं, बट अगेन मैं तुम्हें ट्रिग्नोमेट्री या मैथ्स नहीं पढ़ा रहा हूं। समझो हम पढ़ रहे हैं Basic Maths for Physics, समझ रहे हो? फिर मैं ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा सकता हूँ भाई, तो मैं, मैं एक महीने से ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा सकता हूँ, पर समझो हमें उतने डिटेल में जाने की आवश्यकता ही नहीं है। हमें तो भाई समझ ना अपनी फिजिक्स के लिए जितनी जरूरत है, फिजिक्स के लिए जितनी जरूरत है उतना जानना है। तो इसलिए मैं तुम्हें एक तरीके से बता दे रहा हूँ, बाकी कई तरीके हैं इसको पढ़ने के। कोई कहेगा सर हाइपोटेन्यूज को क्यों कांस्टेंट लिया, ना भाई तू बेस को कांस्टेंट करके भी कर सकता है, है ना, पर हमें अभी उसकी जरूरत नहीं, हम उसमें नहीं जाने वाले, हम है ना, हमें बस एक बेसिक आइडिया लेना है। अच्छा पहले सुन लो भाई, इस कोर्स को करने के बाद किसी को लगे कि वो गणित का बहुत बड़ा ज्ञाता बन गया है, विद्वान बन गया है, तो ऐसा नहीं होने वाला। फिजिक्स के लिए जितनी गणित चाहिए बस उतनी ही हम सीखने वाले हैं। अगर पूरी मैथ्स पढ़नी है तो भैया जेई करो, और क्या, जेई में जाके दो साल पढ़ो, जेई की मैथ्स हो जाएगा, पूरी मैथ्स सीखनी है तो, है ना। हम सिर्फ फिजिक्स में, फिजिक्स में जितनी मैथ्स चाहिए उसको ही करने वाले हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। और जिन लोगों ने अभी तक लाइक नहीं करा है भाई, वीडियो को लाइक कर दो, बार बार बोलना पड़ रहा है ना, ये बोलने की आवश्यकता ना पड़े। शेयर नहीं करा है तो शेयर कर देना दोस्तों के साथ, ठीक है। और NEET Alchemy चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं करा वो सब्सक्राइब कर देना, कर दो बेटा अभी कर दो, है ना। हाँ ये समझ में आया तो साइन थीटा हमारा वन निकल के आ गया। जब थीटा 90 डिग्री है तो साइन की वैल्यू वन हो गई, जब थीटा जीरो डिग्री था तो साइन की वैल्यू जीरो हो गई। तो आ जाओ, कहाँ गया, देखो भाई साइन 90 डिग्री की वैल्यू, ये टेबल सब लोग बना लेना भैया ना, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तुम्हें आज ही याद कर लेना है। तो साइन 90 की वैल्यू वन निकल के आ गई, ये हमने प्रूफ कर दिया, ठीक है। आ जाओ कॉस 90, चलो तुम लोग खुद से निकालो, सब लोग खुद से कॉस 90 की वैल्यू मुझे निकाल के दिखाओ। जब थीटा 90 डिग्री है तो कॉस क्या होगा, करो सब लोग खुद से करो, और टेन की भी निकालो। मैं देखना चाहता हूं क्या तुम लोग खुद से निकाल पाते हो, क्योंकि खुद से निकालोगे तभी बात है, अगर हर चीज मैं तुम्हारे लिए सॉल्व कर दूंगा तो उसका कोई पॉइंट नहीं बनता। कॉस 90 की वैल्यू निकालो सब लोग जल्दी से करो, जो तरीका मैंने सिखाया है एक्स वाई की वैल्यू रखो, और सब लोग मुझे कॉस 90 की वैल्यू बताओ कितनी होगी, सब लोग मुझे कॉस 90 की वैल्यू बताओ कितनी होगी, ठीक है, बताओ भाई, ठीक है। हम्म, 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 हम्म।
आईआईटी जेईई फिजिक्स के लिए क्या इंपॉर्टेंट है ये? बेटा ये किसी भी फिजिक्स पढ़ना, फिजिक्स पढ़ने के लिए Basic Maths आनी चाहिए। अगर तुम्हें Basic Maths नहीं आती तो फिजिक्स नहीं पढ़ सकते। तो ये कोर्स है सभी के लिए है, कोई भी बच्चा, चाहे नीट की तैयारी करो, चाहे जेई की कर रहे हो, चाहे तुम इलेवन ट्वेल्थ वैसे ही कर रहे हो, अगर तुम्हें फिजिक्स समझनी है तो तुम्हें बेसिक मैथमेटिक्स आनी चाहिए। बिल्कुल बेसिक मैथ्स है ये, तुमको आनी चाहिए। अगर किसी को भी फिजिक्स पढ़नी है तो उससे पहले आपको ये मैथ्स आनी चाहिए, उसके बाद ही आप फिजिक्स समझ सकते हो। सर इसे जेई एस्पायरेंट कर सकते हैं? बेटा मैंने क्लास के स्टार्टिंग में बता दिया था, ये चीज़ मुझे बहुत इरीटेट करती है यार, बच्चे बीच में एंटर करते हैं फिर बता क्वेश्चन पूछते हैं। देखो जो भी बच्चा नया है, मैंने सारी चीज़ें क्लास के स्टार्टिंग में बता दी हैं। अभी पढ़ाई करो, क्लास खत्म होने के बाद जो तुमने स्टार्टिंग का मिस कर दिया उसे देखना, तुम्हें सारी क्वेरी के सवाल मिल जाएंगे, सारे क्वेरी के जवाब मिल जाएंगे, बिलीव मी। कर लिया प्रूफ कॉस 90, आ जाओ। कॉस 90 क्या होता है? Base by hypotenuse. What is base? Base is x, base is x and hypotenuse is r. और x कितना है यहाँ पे? X is zero, तो जीरो आ गया। देखो कॉस 90 डिग्री हमारा जीरो आ गया, कॉस 90 डिग्री हमारा क्या आ गया? जीरो। कर दिया हमने प्रूफ। देखो आ जाओ, देखो यहाँ पे तो कॉस 90 की वैल्यू जीरो आ गई, देखो है ना, साइन जीरो जीरो, कॉस 90 की वैल्यू जीरो आ गई, ठीक है। आ जाओ। अच्छा देख रहे हो कॉम्प्लीमेंट्री बराबर है, साइन की जो वैल्यू जीरो पे है कॉस की वो वैल्यू 90 पे है, साइन की जो वैल्यू 90 पे है कॉस की वो वैल्यू जीरो पे है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल पे ये दोनों बराबर होते हैं, साइन की जो वैल्यू 90 है कॉस की कॉस की वो वैल्यू जीरो पे है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स बराबर होते हैं ना, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे जीरो और 90, जीरो, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे साइन और कॉस की वैल्यू बराबर होती है, ठीक है। चलो आ जाओ, टेन नाइनटी की बात करें, कहाँ गया टेन नाइनटी? तो टेन नाइनटी होगा परपेंडिकुलर बाय बेस। परपेंडिकुलर कितना है अपना बताओ अभी, perpendicular, perpendicular is y and base कितना है अपना, <clears throat> बेस, बेस इज एक्स। तो y की वैल्यू कितनी है? Y की वैल्यू देखो r है, y की वैल्यू r है और x की वैल्यू कितनी है? X की वैल्यू जीरो है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं, आर वाई जीरो को इन्फिनिटी लिख देते हैं। आर वाई जीरो इन्फिनिटी नहीं होता, नॉट डिफाइंड होता है, दोनों में बहुत फर्क है। लिखो इसे, जितने भी लोगों ने इन्फिनिटी लिखा है उसे काटो, उसको काटो और काटा अच्छे से करो, ऐसे गूदा मत करो, क्योंकि जो गलत है वो भी पता होना चाहिए। हम जो गलत लिखते हैं वो भी काम का होता है। कुछ लोगों को क्या लगता है, मैं एक चीज बता देता हूँ ना, फिजिक्स के नोट्स लिखते समय एक चीज ध्यान रखना, इंडियन किसी भी चीज के नोट्स लिखो ये ध्यान रखना है। कई लोग ऐसी गलतियां करते हैं कि पहले तो वो कोशिश करते हैं कि नोट्स में गलती ना हो, ऐसी कोशिश कभी करनी नहीं है। देखो जब अपन फिजिक्स कर रहे हैं, जितने भी क्वेश्चन मैं तुम्हें करवाऊंगा सब तुम्हें पहले खुद से ट्राई करने हैं, सारे के सारे क्वेश्चन तुम्हें सबसे पहले खुद से ट्राई करने हैं, सारे क्वेश्चन।
ठीक है। तो अगर सारे क्वेश्चंस तुम खुद से ट्राई कर रहे हो, है ना, जब मैं जो भी क्लास में भी कराऊंगा तो उनमें से बहुत सारे तुम्हारे गलत होंगे, और गलत होने में कोई दिक्कत नहीं है। हमें सुंदर सुंदर नोट्स नहीं बनाने हैं, ये ध्यान रखो। हमें डिटेल्ड नोट्स बनाने हैं, हमें सही नोट्स बनाने हैं। क्लास का पर्पस है हम सीखें उसमें जो भी चल रहा है। तो अगर तुम कुछ गलत कर दोगे, अगर मान लो तुम क्वेश्चन सॉल्व करो वो गलत हो जाए, इसमें परेशान वाली बात नहीं है। जो गलत करा वो भी एक सीखने की चीज है, उसमें भी हमको पता चल रहा है कि ये नहीं करना है, तो उसको अच्छे से काटा करो, ऐसे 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 नहीं, अच्छे से, एक लाइन ऐसी एक लाइन ऐसी, क्योंकि जब तुम रिवाइज करोगे उस गलत सॉल्यूशन को भी देखा करो, क्योंकि जो गलत है वो भी पता होना चाहिए कि यहाँ पे ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। जितना इंपॉर्टेंट सही होता है उतना इंपॉर्टेंट गलत भी होता है, तो अच्छे तरीके से काटा करो। टेन नाइनटी डिग्री तुम्हारा नॉट डिफाइंड होता है ना। एक चीज देख लो है ना, इसमें मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, पर anything by zero is not defined, इसको इंफिनिटी नहीं बोलते। Anything by tending to zero plus minus infinity होता है, है ना। Anything by tending to zero, इस साइन को क्या बोलते हैं? टेंडिंग टू, टेंडिंग टू। इस साइन का नाम क्या है? इस साइन का नाम है tending to, tends to, tends to zero, tends to, इस साइन का नाम है ना, ये एरो ऐसा अपन एरो बनाया, इसका नाम है टेंड्स टू जीरो। इसका मतलब क्या है? टेंड्स टू जीरो का मतलब क्या है? टेंड्स टू जीरो का मतलब होता है कि वो जीरो के बहुत पास है। ध्यान से सुनो इसका मतलब, पहले तो सुनो, अगर तुम एग्जैक्ट जीरो, इन दोनों में फर्क है, दिस टेंड्स टू जीरो, ये जीरो पे, this is one divided by tending to zero है, और ये एग्जैक्ट जीरो है, दोनों अलग अलग बातें होती हैं। ये एग्जैक्ट जीरो है। अगर तुम किसी भी चीज को एग्जैक्ट जीरो से डिवाइड करोगे तो वो नॉट डिफाइंड है, क्योंकि जीरो से किसी भी चीज को डिवाइड नहीं किया जा सकता। अगर तुम किसी भी चीज को एग्जैक्ट जीरो से डिवाइड करोगे तो वो किया ही नहीं जा सकता, मीनिंगलेस है। डिवीजन का मतलब ही नहीं बनता। डिवीजन का मतलब है उतने पार्ट्स में डिवाइड करो। अगर तुम बोलोगे जीरो पार्ट्स में डिवाइड करो, it is meaningless. One by five का मतलब क्या होता है? वन को फाइव पार्ट्स में डिवाइड करो। ट्वेंटी बाई फोर का मतलब क्या होता है? ट्वेंटी को फोर पार्ट्स में डिवाइड करो। ट्वेंटी बाई जीरो क्या होगा? मीनिंगलेस। ट्वेंटी को तुम जीरो पार्ट्स में डिवाइड करो, it does not make any sense, it does not make any sense. Maths का मीनिंग लूज हो जाता है, मैथ्स का मीनिंग लूज हो जाता है। तुम किसी भी चीज को जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते, तुम किसी भी चीज को जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते। One by zero not defined, anything by zero is not defined. फिर इंफिनिटी क्या होता है? फिर इंफिनिटी क्या होता है? वन को अगर किसी नंबर से डिवाइड करो जो कि एक बहुत छोटा नंबर है, वन को किसी नंबर से डिवाइड करो जो कि बहुत छोटा है, इतना छोटा कि टेंडिंग टू जीरो छोटा है। क्या बोलते हैं अपन इसे? टेंड्स टू जीरो, बहुत छोटा है मतलब जीरो के आसपास है। हम बोलते हैं it is in the vicinity of zero. हम क्या बोलते हैं? It is in the vicinity of zero but not zero. ये लैंग्वेज सुन के खतरनाक लगेगी। क्या बोलते हैं अपन इसको? It is in the vicinity of zero but not zero, in the vicinity of zero. क्या बोलेंगे अपन? देखो यहाँ पे बताते तुम्हें, है ना, टेंड्स टू जीरो का मतलब होता है भाई तुम्हारा, है ना, जैसे अपन बोलेंगे x tends to जीरो, इसका क्या मतलब है? X is very very small, it is near to zero, it is near, vicinity मतलब near, it is in the vicinity of zero. लिखो इसे, it is in the vicinity of zero but not zero, but not zero. देखो ये चीजें भी हो सकता है डिफिकल्ट लगेंगी। अब जब डिफिकल्ट लगती है तो हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम क्विट कर सकते हैं या फिर हम समझने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि ये सब फिजिक्स में काम आएगा। अभी क्विट करके भाग जाओगे फिर फिजिक्स में दिक्कत आएगी जीवन भर। तो टेंडिंग टू जीरो का मतलब होता है कि ये नंबर बहुत छोटा है, जीरो के आसपास है, पर जीरो नहीं है। तुम कहोगे ऐसा क्यों? मैं तुम्हें फील कराता हूं, देखो फील कराता हूं, देखो मैं तुम्हें फील कराता हूं। अगर मैं तुमसे कहूंगा मुझे सबसे बड़ा नंबर बताओ तो क्या बोलोगे बताओ? अगर मैं तुमसे पूछूंगा कि भाई मुझे सबसे बड़ा नंबर बताओ, tell me the largest number, largest number बताओ मुझे क्या होगा, तो क्या बोलोगे बताओ? लार्जेस्ट नंबर कौन बताएगा मुझे? लार्जेस्ट नंबर कौन बताएगा मुझे? लार्जेस्ट नंबर बताओ, लार्जेस्ट नंबर बताओ, सबसे बड़ा नंबर मैं जानना चाहूंगा एक्चुअल में। देखो चीजें फील करी जाती हैं, चाहे फिजिक्स हो चाहे मैथ्स हो, तुम उसे फील करते हो, तुम उसे फील करके समझते हो। Tell me the largest number. कोई बोल रहा है 999, क्यों? Is it the largest number? क्या थाउजेंड उससे बड़ा नहीं है? क्या थाउजेंड उससे बड़ा नहीं है? क्या थाउजेंड नहीं है बड़ा नाइन नाइन नाइनटी नाइन से? बताओ। अब तुम बोलोगे nine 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 nine, तो उसमें प्लस वन कर दूंगा मैं। तुम बात समझो, देखो ये समझने की चीज है, देखो ये समझने की चीज है और हर इंसान समझ सकता है। अगर समझने की कोशिश करोगे तो हर इंसान समझ सकता है, क्विट करके भाग जाओगे तो फिर डॉक्टर नहीं बन पाओगे, है ना। हमारे पास हमेशा जीवन में दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम समझने के लिए प्रयास कर सकते हैं तो उसमें दिमाग में दर्द होगा, पर जब दिमाग में दर्द होता है, हम सीख रहे होते हैं, हमारा दिमाग खुल रहा होता है। और एक चीज ध्यान रखना, फिजिक्स के लिए एप्टीट्यूड हमें हाई करना होता है, अपना दिमाग तेज करना होता है। नीट में कई बार बच्चे क्या लगाते करते हैं, दिमाग लगाने से बचते हैं, वो दिमाग लगाने से बचने की कोशिश करते हैं। कई बार बच्चे ऐसा करते हैं नीट में, और जब तक दिमाग लगाने से बचोगे, वो क्या कहते हैं, बाईपास तरीका ढूंढते हैं, वो कहते हैं कि चलो फॉर्मूला याद कर लो, समझने की जरूरत नहीं है। जब तक तुम फॉर्मूले को बताए याद करते रहोगे, कॉन्सेप्ट समझने को बाईपास करते रहोगे, तब तक तुम्हारी फिजिक्स कभी स्ट्रॉन्ग नहीं हो सकती। ये मैं बोल रहा हूँ, कभी नहीं हो सकती। तुम्हें दिमाग लगाने से बचना नहीं है, तुम्हें दिमाग लगाना चालू करना है। हाँ, जब तुम दिमाग लगाओगे गुस्सा आएगा, इरिटेशन होगा, सिर दर्द होगा, झंडू बाम लगाओ और समझने की कोशिश करो, क्योंकि जितना दिमाग लगाओगे दिमाग उतना तेज होगा। दिमाग की एक कहानी समझो, जैसे जिम में जाके जब अपन करते हैं तो मसल्स बड़े होने लगते हैं ना धीरे धीरे, वैसे ही दिमाग है। ऑल दो दिमाग इज नॉट ए मसल, है ना। हाँ, पर दिमाग जितना लगाओगे उतना तेज होता है। स्टार्टिंग में दर्द होगा, फिर बाद में मजा आने लगेगा, <laughs> है ना। ये समझ लो शुरू मजबूरी में करें, फिर बाद में मजा आने लगेगा ना। मजबूरी है अभी तो भाई, नीट करना है, फिजिक्स करना है, रैंक लाना है, तो लगाना पड़ेगा दिमाग। पर बाद में फिर मजा आने लगता है दिमाग लगाने में, बाद में मजा आने लगता है। अगर फिजिक्स में मजा आने लगा तो फिजिक्स हो गई। और मैक्सिमम लोगों की जो नीट में कृपा रुकती है वो फिजिक्स के कारण ही रुकती है। मैक्सिमम लोगों की जो नीट में कृपा रुक रही है वो फिजिक्स के कारण ही रुक रही है। तो अगर मैं बता रहा हूँ तुमने Basic Maths कर लिया, तुम्हारी फिजिक्स बहुत आसान हो जाएगी। तुम कहीं भी पढ़ो यार, फिर फिजिक्स जाके कोई फर्क नहीं पड़ता, पर तुमने Basic Maths ढंग से तैयार कर ली तो फिर आसान हो जाएंगी चीज़ें। तो मेरी बात समझो, तुम नहीं बता सकते ना, तुम सबसे लार्जेस्ट नंबर नहीं बता सकते, क्योंकि तुम जो भी नंबर बोलोगे मुझसे, तुम जो भी नंबर बोलोगे मुझसे, मैं उसमें वन को ऐड कर दूंगा तो वो नंबर और बड़ा हो जाएगा। तुम जो भी नंबर बोलोगे मुझसे, मैं उसमें वन को ऐड कर दूंगा, वो नंबर और बड़ा हो जाएगा, वो नंबर और बड़ा हो जाएगा। तो तुम नहीं बता सकते। इसलिए and hence we have infinity. उसी को हम क्या बोलते हैं? इन्फिनिटी। उसको हम इन्फिनिटी बोलते हैं। क्यों? इन्फिनिटी कोई नंबर नहीं है। Infinity is not a number. Infinity एक आइडिया है। Infinity is not a number, infinity is an idea. Infinity एक आइडिया है। क्योंकि तुम सबसे लार्ज नंबर को नहीं बोल सकते, तो हमने उसको क्या नाम दिया? हमने उस आइडिया को एक नाम दिया, इन्फिनिटी। ऑल्दो इन्फिनिटी भी बहुत सारे तरीके की होती है, कोई बड़ी इन्फिनिटी होती है, कोई छोटी इन्फिनिटी होती है, पर हम उसमें बात नहीं करेंगे, वो पीएचडी लेवल की बात होगी, मैथ्स में पीएचडी करने वाली बात होगी, हम उसमें नहीं जाएंगे। पर इन्फिनिटी को आप समझते हो, मैक्सिमम बच्चे इन्फिनिटी समझ पाते हैं, इस चीज को नहीं समझ पाते। मैं तुम्हें यह भी समझा दूंगा कि टेंडिंग टू जीरो का मतलब क्या होता है, मैं ये भी समझा दूंगा अभी तुम्हें। अब मेरे एक क्वेश्चन का जवाब देना, ध्यान से सुनो। अब मेरे क्वेश्चन का और जवाब दो। मुझे सबसे छोटा, ध्यान से सुनना क्वेश्चन, ध्यान से सुनना, मुझे सबसे छोटा, और भाई जिन लोगों ने लाइक नहीं करा लाइक कर दो, है ना। मुझे सबसे छोटा पॉजिटिव नंबर बताओ, मुझे सबसे छोटा पॉजिटिव नंबर बताओ, मुझे सबसे छोटा पॉजिटिव नंबर बताओ भाई, कम ऑन बताओ, देखते कौन बताता है। Tell me the smallest positive number, tell me the smallest positive number.
हम्म आशीष बोल रहा है वन, ठीक है भाई। जीरो बेटा पॉजिटिव नहीं है, जो जीरो बोल रहा है वो गलत बोल रहा है, zero is not positive. Zero ना तो पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है। हाँ भाई वन जीरो, जो लोग वन बोल रहे हैं मुझे बताओ क्या पॉइंट फाइव नंबर नहीं होता? जो लोग सबसे पॉजिटिव, जब से जो लोग सबसे छोटा पॉजिटिव नंबर वन बोल रहे हैं, मुझे क्या बताओ पॉइंट फाइव एक नंबर नहीं होता? क्या पॉइंट फाइव वन से छोटा नहीं है? क्या पॉइंट फाइव वन से छोटा नहीं? सोचो भाई, बोलने से पहले सोचो, सोचो। मैंने कहा ना ये फील करने की चीजें हैं, ये चीजें फील करी जाती हैं। फिजिक्स कभी डेफिनेशन पढ़ के समझ नहीं आती, फिजिक्स कभी डेफिनेशन पढ़ के समझ नहीं आती, फिजिक्स फील करने का सब्जेक्ट है एक। फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको फील करा जाता है। बताओ भाई सबसे छोटा पॉइंट नंबर, अब तुम कहोगे जीरो पॉइंट वन, तो मैं उससे छोटा बता दूंगा जीरो पॉइंट जीरो वन, फिर तुम कहोगे zero point zero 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 one, मैं उससे भी छोटा बता दूंगा zero point zero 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 one. अब तुम समझ जाओगे जो मैं बोलना चाहता हूं। फील आता है भाई, कहा था फिजिक्स फील करने का सब्जेक्ट है, फिजिक्स फील करने का सब्जेक्ट है। अब तुम्हें समझ में आएगी जो मैं बात बोलना चाह रहा हूं। जिस प्रकार से, जिस प्रकार से तुम सबसे बड़ा नंबर मुझे नहीं बता सकते, उसी प्रकार से तुम सबसे छोटा पॉजिटिव नंबर भी मुझे नहीं बता सकते, क्योंकि तुम जो भी नंबर बोलोगे मैं उसमें और जीरो लगा दूंगा। तुम बोलोगे zero point zero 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 one, मैं कहूंगा zero point zero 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 one million years later zero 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 one, और फिर मैं उसमें भी और भी जीरो लगा दूंगा। बात समझ में आ रही है? जिस तरीके से तुम सबसे बड़ा नंबर नहीं बता सकते मुझे, और हम उस आइडिया को बोलते हैं इन्फिनिटी, उसी तरीके से तुम सब मुझे सबसे छोटा पॉजिटिव नंबर नहीं बता सकते, उस आइडिया को मैं बोलता हूं टेंडिंग टू जीरो। ऑल्दो वो पॉजिटिव साइड से भी टेंड कर सकता है, नेगेटिव साइड से भी टेंड कर सकता है, इतना अपन नहीं जा रहे। हम्म हम्म भाई बात समझ आ रही है, बात समझ आ रही है, है ना? तो अगर x is tending to zero, if x tends to zero, then one by x क्या होगा तुम्हारा? इंफिनिटी। क्योंकि जब तुम वन को एक, देखो जीरो से डिवाइड नहीं कर रहे, one by zero not defined रहेगा। देखो समझो एक चीज, टेंडिंग टू जीरो और जीरो दो अलग अलग बातें। अगर तुम एग्जैक्ट जीरो से डिवाइड करोगे then it is not defined. अगर तुम एग्जैक्ट जीरो से डिवाइड करोगे then it is not defined. पर जब तुम टेंडिंग टू जीरो से डिवाइड कर रहे हो तो ये जीरो नहीं है, एक्स इज नॉट जीरो. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, बट नॉट जीरो। जीरो के पास है पर जीरो नहीं है। मुझे पता है ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा ना, पर कोई नहीं, नए आइडियाज स्टार्टिंग में कंफ्यूज होते हैं, अभी थोड़ी देर में आदत बन जाएगी तो मजे से तुम भी यूज करोगे इसको मजे से। जीरो के पास है पर जीरो नहीं है, तो अगर तुम वन को एक बहुत छोटे नंबर से डिवाइड कर रहे हो तो इन्फिनिटी आएगा, है ना। देखो जितने छोटे नंबर से डिवाइड करते हैं नंबर उतना बड़ा होता है। जैसे वन बाई वन वन होता है, वन बाई पॉइंट वन कितना होता है, one by point zero one hundred होता है, one by point zero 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 one करेंगे तो कितना हो जाएगा, one zero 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 zero. देखो तो सोचो मैं डिनोमिनेटर में नंबर जितना ज्यादा छोटा करूंगा ये नंबर उतना बड़ा आएगा ना। मेरी बात सुनना, डिनोमिनेटर में जितना छोटा नंबर होगा यहां पे जो नंबर आएगा वो उतना बड़ा होगा। तो अगर मैं टेंडिंग टू जीरो छोटा नंबर लूंगा तो ये नंबर बहुत बहुत बड़ा होगा। अगर x बहुत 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 छोटा नंबर है तो ये नंबर बहुत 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 बड़ा होगा, और इसी को तो हम इंफिनिटी बोलते हैं। चलो भाई कितने लोगों को समझ में आया मुझे बता दो। पोल तो नहीं है अपने पास, अनअकैडमी पे पोल होता है, यहाँ पे पोल तो नहीं है। यस तो मैं बता दो कितने लोगों की बात समझ में आई, कमेंट में बता दो भाई कितने लोगों को समझ में आई जल्दी से। और भाई जाते जाते 500 लाइक तो पहुंचा दो यार, है ना, अच्छा नहीं लगता ऐसे 424 शुभ नंबर नहीं है ना, 500 नंबर होगा तो अच्छा लगेगा ना लाइक में, अगर नंबर 500 होगा देखने में अच्छा लगेगा। ठीक है चलो अच्छा, जरूरत पड़े तो फिर से देखना है ना, रिकॉर्डिंग देख लेना, जरूरत पड़े तो रिकॉर्डिंग देख लेना। चलो अभी हम आगे बढ़ेंगे ना, अभी हम आगे बढ़ेंगे। चलो भाई ना <laughs> खैर अपन ये पढ़ रहे थे ना, तो टेन नाइनटी डिग्री को इन्फिनिटी मत बोलना, कई जगह पढ़ा देते, बचपन में पढ़ा देते टेंथ क्लास वगैरह तक। टेन नाइनटी को इन्फिनिटी मत बोलना, tan ninety is not defined. Tan ninety degree क्या है बेटा, not defined. Please do not say infinity, it is not defined. ठीक है चलो अच्छी बात है। अब साइन थर्टी डिग्री कैसे निकालें, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, घर पे जाके एक चांदा लेना, चांदा आता है, चांदा प्रोट्रैक्टर बोलते हैं उसे ना, चांदे से तीस डिग्री थर्टी डिग्री का एक ट्रायंगल बनाना, प्रोटेक्टर लेना, उससे थर्टी डिग्री का एक ट्रायंगल बनाना और परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज का रेशो निकालना, और तुम देखोगे कि वो रेशो निकल के आएगा हाफ। ठीक है, ये सब एक्सपेरिमेंटल है ना, खुद बना के देखना पड़ेगा ना। साइन फोर्टी फाइव डिग्री होता है वन बाई रूट टू और साइन सिक्सटी डिग्री होता है रूट थ्री बाई टू, ये तुम्हें ध्यान रखना है। ठीक है, ये टेबल सबको बनानी और याद होनी चाहिए, बिना देखे इस टेबल को फिल करना है। ये सारी वैल्यू घर पे जाके बिना देखे फिल होनी चाहिए, अभी मैं तुम्हारे साथ फिल कर रहा हूँ, बिना देखे फिल होनी चाहिए, तुमसे याद रखना, अभी मैं तुम्हें सिखा रहा हूँ। ये तीनों याद करो, साइन थर्टी डिग्री हाफ है, forty five degree one by root two, sine sixty degree root three by two. अब देखो हमने कहा था कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे बराबर होते हैं, तो थर्टी और सिक्सटी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, थीटा और नाइनटी माइनस थीटा, तो जो साइन थर्टी डिग्री होगा वो कॉस में सिक्सटी डिग्री होगा। साइन थर्टी डिग्री और कॉस सिक्सटी डिग्री दोनों हाफ होते हैं, साइन सिक्सटी डिग्री और कॉस थर्टी डिग्री दोनों रूट थ्री बाई टू होते हैं, साइन फोर्टी फाइव और कॉस फोर्टी फाइव दोनों वन बाई रूट टू होते हैं। देखो देखो भाई, बिल्कुल बेसिक सी चीज़ है। मुझे लग रहा है तुम इस क्लास को खत्म होते होते 500 लाइक करवा नहीं पाओगे, मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ भाई सर, नीट के लिए क्या हेलिडे रसनेक परस्यू कर सकते हैं? नहीं बेटा, बेटा चुपचाप जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो पढ़ ले, एक सौ अस्सी के एक सौ अस्सी के लिए वो काफ़ी है ना, है ना। स्मार्ट नहीं बनना अपन को, ज़्यादा स्मार्ट बनने से सिलेक्शन रुक जाता है। हाँ भाई, तो बताओ टेन थीटा निकालना है, tan theta is sine theta by cos theta, तो जीरो को वन से डिवाइड करेंगे तो जीरो आएगा। टेन थीटा बहुत आसान है, साइन को कॉस से डिवाइड करो, zero by one zero, tan thirty degree चाहिए तो sine thirty by cos thirty divide करो भाई, टू से टू कट जाएगा, वन बाई रूट थ्री, देखो निकल के आ जाएगा। इसको इससे डिवाइड करो, साइन बाई कॉस, तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री बना जाएगा। रूट थ्री बाई टू को वन बाई टू से डिवाइड करो तो टेन सिक्सटी डिग्री आ जाएगा रूट थ्री। वन को जीरो से डिवाइड करोगे तो नॉट डिफाइंड, वन को जीरो से डिवाइड करेंगे तो not defined. Sir bio and chemistry classes, बेटा कर्ण बैच में पूरी क्लासेस होंगी तुम्हारी, है ना। केमिस्ट्री की क्लास ऑलरेडी चालू हो चुकी है ना, ठीक है। मैं एक काम करूंगा, एक वीडियो बाकी बैच का भी बना के डाल दूंगा, ठीक है। मैंने जैसे फिजिक्स का डाल रखा है ना, देखो फिजिक्स का पूरा प्लान तो मैं एक वीडियो में बता दिया मैंने, वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल पे भाई नोट्स मिल जाएंगे, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना जिन्होंने नहीं करा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ना। टेलीग्राम चैनल पे रोज के नोट्स और डीपीपी आज भी जो पढ़ा रहा हूँ वो भी टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, है ना। अक्षय सर जो मॉड्यूल सॉल्व करवाएंगे वो भी टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो नीट अंडर स्कोर फिजिक्स, ठीक है, इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और बायो केमिस्ट्री का मैं एक वीडियो बना के वो भी डाल दूंगा ना। बायो की क्लास बहुत जल्दी स्टार्ट होंगी तुम्हारी, है ना, बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाली बायो की, है ना। पहले क्या होता है, देखो नीट का बच्चा हमेशा बायो बायो पढ़ता रहता है, बाकी इग्नोर मारता है, तो चुपचाप बेटा फिजिक्स पढ़ लो ढंग से, बायो तो सबको पढ़ लेते हैं, तो बहुत जल्दी चालू हो जाएंगी बायो की क्लास, मैं बता दूंगा, चिंता मत करो, है ना। कोई भी दिक्कत हो मैं यहाँ पे आ जाओ। अब ये इंपॉर्टेंट है भाई, 37 और 53 डिग्री। तुम कहोगे सर ये कैसे अजीब से एंगल है, चलो इनसे पहले ये वाले बता देता हूँ, ये दोनों भी तुम्हें याद रखना है ना, इनकी वैल्यू मैं कैलकुलेट नहीं करूंगा क्योंकि इतना अपन को जरूरत नहीं है ना, अपने लिए इतना काफी है ना। साइन 180 डिग्री जीरो होता है, ये ध्यान रखो, ये वैल्यू याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूँ, इसमें से कुछ भी मिस नहीं करना। साइन 180 डिग्री जीरो होता है, साइन 270 डिग्री माइनस वन होता है, कॉस 180 डिग्री माइनस वन होता है और कॉस 270 डिग्री जीरो होता है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। टेन 180 डिग्री क्या हो जाएगा, जीरो को माइनस वन से डिवाइड करो जीरो, माइनस वन को जीरो से डिवाइड करो नॉट डिफाइंड। ये दोनों भी इंपॉर्टेंट है, सबको याद होने चाहिए। 180 और 270 डिग्री भी सबको याद होना चाहिए। 360 डिग्री की दिक्कत नहीं है क्योंकि जीरो डिग्री और 360 डिग्री एक ही बात है, जीरो डिग्री और 360 डिग्री एक ही बात है। 360 घूमने पे तुम सेम जगह पे वापस आ जाते हो, 360 घूमने पे तुम सेम जगह पे वापस आ जाते हो, ठीक है, है ना। मैं चिंता मत करो, अभी देखो इस क्लास में डिस्टर्ब मत करो, मैं तुम्हें बायो और केमिस्ट्री का प्लान भी पूरा बता दूंगा, ठीक है। मैं बना के डाल, तुमने बोल दिया मैं बना के डाल दूंगा, ठीक है। अभी इस क्लास को डिस्टर्ब मत करो बस, do not disturb this class. चलो आ जाओ। अब देखो <clears throat> साइन और कॉस, ये 37 और 53 इंपॉर्टेंट है, ये एससी वर्मा सर ने फेमस कर दिए वाले एंगल, ये वाले एंगल एससी वर्मा सर ने फेमस कर दिए भाई।
वर्मा सर जानते होगे गॉड ऑफ फिजिक्स। हम्म, चलो ये भी बताता हूँ मैं तुम्हें ना। देखो न्यू स्लाइड ऐड करो, देखो यहाँ पे देखो बेटा, देखो एक ट्रायंगल बनाना, घर पे जाइयो एक ट्रायंगल बनाना तुम्हें ना। कैसा ट्रायंगल बनाओगे बेटा, कैसा ट्रायंगल बनाओगे बेटा, देखो मैं बताता हूँ तुम्हें। घर पे जाके एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना चांदे से, प्रोट्रैक्टर से 37 डिग्री का, नाप के एंगल 37 डिग्री का बनाना है ना, और ऐसे बनाना, नहीं 37 डिग्री का मत बनाना, मैं बता रहा हूँ। एक ट्रायंगल ऐसा बनाना कि उसका परपेंडिकुलर हो 3 सेंटीमीटर का, बेस हो 4 सेंटीमीटर का, और सेंटीमीटर मैटर मैटर नहीं करता, तुम कोई और यूनिट भी ले सकते हो, मीटर में भी ले सकते हो, पर सेंटीमीटर ठीक है। और ये 3 है, ये 4 है, तो पाइथागोरस लगाएंगे तो ये 5 हो जाएगा, root of 3 square plus 4 square, ये 5 हो जाएगा। तो एक ट्रायंगल बनाना जिसका परपेंडिकुलर 3 हो, बेस 4 हो और ये 5 हो, और फिर एक प्रोटेक्टर लेना है ना, स्केल से बना लेना ये ट्रायंगल 3 4 5 का, फिर प्रोट्रैक्टर लेना और उससे ये एंगल मेजर करना, और तुम देखोगे कि ये एंगल 37 डिग्री निकल के आएगा। रिमेंबर दिस, ये दिमाग में, ये ट्रायंगल ही तुम्हें दिमाग में याद रखना है। रिमेंबर दिस डायग्राम, ये पूरा ट्रायंगल दिमाग में छाप लो सब लोग। मैं जो चीजें याद करने को बोलूंगा याद करना है, ये डायग्राम तुम्हारे दिमाग में छप जाना चाहिए, ठीक है। अब आ जाओ बताओ, चलो निकालते हैं। मुझे बताओ साइन 37 डिग्री क्या हुआ? 37 डिग्री होता है perpendicular by hypotenuse, perpendicular is 3, hypotenuse is 5। ये ध्यान रखना है, साइन 37 डिग्री बहुत इंपॉर्टेंट है, 3/5 होता है। साइन 53 डिग्री निकालते हैं, आ जाओ। साइन 53 डिग्री कितना हो जाएगा बताओ? अच्छा पहले कॉस 37 निकाल लेते हैं, आ जाओ ना। साइन 53 कॉस 37 निकाल लेते हैं। कॉस 37 डिग्री, तो कॉस क्या होगा? बेस बाय हाइपोटेन्यूज। कॉस क्या होगा? बेस बाय हाइपोटेन्यूज, तो base is 4 and hypotenuse is 5, ठीक है। टेन 37 डिग्री कितना हो जाएगा बताओ? टेन 37 डिग्री कितना हो जाएगा? ये सब लिखते हुए चलना, ये सब फिजिक्स में काम आएगा। ये वाला एंगल मैथ्स में नहीं पढ़ाते कभी, 37 और 53 डिग्री, ये फिजिक्स में बहुत काम आता है, ये वाला एंगल फिजिक्स में काम आता है। 37 और 53 क्या होगा बताओ भाई? टेन 37 डिग्री क्या हो जाएगा? Perpendicular by base, perpendicular by base, तो 3/4, ठीक है। अब देखो मजेदार बात देखो, ये 37 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, तो ये क्या होगा? 90 minus theta, 90 minus 37 which is 53 degree. मतलब 37 और 53 डिग्री तुम्हारे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं, मतलब 37 डिग्री और 53 डिग्री तुम्हारे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं। चलो आ जाओ, तो साइन 37, अभी हमने कहा था साइन और कॉस, हमने पढ़ा था भी कि जो साइन और कॉस होता है उनकी वैल्यू कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे बराबर होती है। साइन और कॉस की वैल्यू है ना, तो जो वैल्यू साइन 37 डिग्री की होगी वही वैल्यू कॉस 53 डिग्री की भी होगी। जो वैल्यू जो वैल्यू साइन 37 डिग्री की होगी वही वैल्यू कॉस 53 की भी होगी। ये याद रखना है तुम्हें, you have to remember this. जो वैल्यू कॉस 37 की होगी वो साइन 53 डिग्री की भी होगी। ये दोनों एंगल बहुत काम आएंगे, मैं बता रहा हूं, ये दोनों एंगल बहुत काम आने वाले हैं तुम्हारे। और tan 37 डिग्री ये होगा <coughs> which is equal to cot 53 degree ना। Tan 90 minus theta cot theta होता है, अगर किसी को नहीं पता। Tan 90 minus theta is cot theta and tan 53 degree कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री। ये याद रखना भाई। तो ये वैल्यू वैल्यूज में याद रखना, ये ट्राइंगल याद रखना, इससे सब याद हो जाता है। फिजिक्स में ये एंगल्स इंपॉर्टेंट हैं, ये काम आएंगे फिजिक्स में, ये एंगल इंपॉर्टेंट, इसको अपन मैजिक ट्राइंगल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जादुई ट्राइंगल, मैजिक ट्राइंगल। क्या बोलते हैं भाई? मैजिक ट्राइंगल, मैजिक ट्राइंगल, ठीक है, ये नाम मैंने दिया है मैजिक ट्राइंगल। मतलब तुम 500 लाइक नहीं करवाने वाले, ये समझ में आ गया मुझे, तुम लोग 500 लाइक नहीं करवाने वाले ना, ठीक है भाई, चलो अच्छी बात है। शेयर नहीं करोगे ना, शेयर नहीं करोगे तुम। चलो आओ तो देखो इसको भर देते हैं, इसको भरते हैं। तो साइन 37 डिग्री आया थ्री बाई फाइव और कॉस 53 डिग्री भी थ्री बाई फाइव है। साइन 53 डिग्री है फोर बाई फाइव और कॉस 53 डिग्री भी है फोर बाई फाइव, एक cos 37 degree four by five, sine 53 और कॉस 37 डिग्री फोर बाई फाइव है। Tan 37 sine by cos three by four, tan 53 sine by cos four by three. दिख रहा है ना, डिवीजन से आता जाता है, ये निकालना आना चाहिए। देखो है ना, देखो हमने ये टेबल पूरी भर दी। घर पे जाके इस टेबल को तुम बिना देखे भरोगे, घर पे जाके इस टेबल को सब लोग बिना देखे बनाएंगे। लिख लेना, होमवर्क लिखो, होमवर्क लिखो भैया ना। घर पे जाके क्या करना है, fill this, fill this yourself. Answer को बिना देखे तुम्हें खुद करना है। घर पे जाके एक पेपर लेना और इस पूरी टेबल को फिल करोगे बिना देखे। अगर बिना देखे फिल नहीं कर पा रहे मतलब तुम्हें याद नहीं हुआ है, है ना। टेलीग्राम चैनल का लिंक बेटा कमेंट में नहीं मिलेगा, ये लिख दिया है, थोड़ी मेहनत कर लो, इतनी मेहनत नहीं हो रही तो निकल जाओ यहाँ से, है ना। मेहनत नहीं हो रही तो निकल जाओ, बाहर निकल जाओ जल्दी से। कॉट थीटा ये सब कैसे निकालोगे, ये रेसिप्रोकल होते हैं। Cot theta is one by tan theta, तो उल्टा कर दो बस, है ना। Sec theta is one by cos theta, cosec theta is one by sine theta. तो ये तुम खुद से फिल कर सकते हो, मुझे जरूरत नहीं है फिल करने की, ये तुम उल्टा कर दोगे, ठीक है। बाकी आंसर ये दियो, मैंने तुम्हारे लिए फिल भी कर दिया, चिंता मत करो ना। इस पूरी बिना देके फिल करना, फिर यहां से वेरीफाई करना, पूरी की पूरी टेबल बिना देके फिल करोगे और फिर यहां से वेरीफाई करोगे कि तुमने सही भरी है या नहीं भरी है, ठीक है। चलो अच्छी बात है।
अब देखो ट्रिग्नोमेट्री के कुछ जनरल रूल है, है ना। देखो पहले ही मैं बता देता हूँ ना <laughs> अभी जो बताने वाला हूँ उसको देख के तुम्हारा दिमाग खराब होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे फॉर्मूले आने वाले हैं, बहुत सारे। देखो मैं तुमसे कहता हूँ कि फिजिक्स में ज़्यादा फॉर्मूले नहीं है, पूरी फिजिक्स में मुश्किल से 50 या 100 फॉर्मूले, पूरी फिजिक्स इलेवन ट्वेल्थ की कंप्लीट फिजिक्स मिला के 50 या 100 फॉर्मूले हैं, अगर तुम सही तरीके से पढ़ रहे हो। अगर तुम फर्जी टीचर है, फर्जी किताबों से पढ़ रहे हो, तो वो तो एक एक चैप्टर में सौ सौ फॉर्मूले पढ़ा देते हैं, उनको पढ़ने के बाद भी तुम्हारे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे ना, क्योंकि तुम रट रहे होगे। पर अगर तुम कॉन्सेप्चुअली पढ़ रहे हो, अच्छे से पढ़ रहे हो, तुम इस तरह से पढ़ रहे हो कि फिजिक्स में तुम फुल नंबर लेके आ पाओ, है ना, ओम प्रभु की तरह ओम एम्स दिल्ली में जा पाओ, है ना, तो तुम्हें कुछ नहीं करना है। पूरी फिजिक्स में अराउंड फिफ्टी टू हंड्रेड फॉर्मूले, फिजिक्स में फॉर्मूले है ही नहीं, फिजिक्स समझने का सब्जेक्ट है। एक बार समझना चालू कर देते तो फिजिक्स बहुत आसान हो जाती है, एक बार समझना चालू कर देते हैं तो फिजिक्स बहुत आसान हो जाती है। पर याद रखना मैं मैथ्स के फॉर्मूले काउंट नहीं करूंगा, Basic Maths में फॉर्मूले आएंगे और स्पेशली ट्रिग्नोमेट्री में आएंगे, तो तुम्हें चाहे गंदा लगे अच्छा लगे, अभी बहुत सारे फॉर्मूले आने वाले हैं, तो याद करने के लिए तैयार हो जाओ। और इनमें से कुछ फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट मैं बता दूंगा, कोई जल्दबाजी नहीं है, जरूरी नहीं है तुम आज याद करो, जरूरी नहीं है तुम आज याद करो, आराम से याद कर लेना, अपने उस पर दीवार पर चिपका लेना एक जगह लिख के, आराम से एक महीने में याद कर लो, कोई मना नहीं कर रहा, पर याद करने हैं। क्लियर है क्या? याद करने हैं, काम आएंगे, और इतने काम आएंगे जितना तुम सोच नहीं सकते, ठीक है। तो कुछ बेसिक फॉर्मूले बता रहा हूँ, याद करना है। इनमें से हम किसी भी चीज़ का प्रूफ नहीं करेंगे क्योंकि हमें सिर्फ फिजिक्स पढ़ना है, मैथ्स नहीं पढ़ना है ना। ऐसे ट्रिग्नोमेट्री में तुम्हें तीन महीने पढ़ा सकता हूँ, लिटरली बता रहा हूँ, इतनी ट्रिग्नोमेट्री है ना, हमें उस सबसे क्या मतलब, हमें प्रूफ प्रूफ नहीं, हमें बस अपनी फिजिक्स के लिए पढ़ना है। तो मैं बहुत सारे फॉर्मूले की लिस्ट देने वाला हूँ, देख के दिमाग में दर्द होगा, आज याद नहीं करना, सुन लो बस, आराम से याद कर लेना, पर याद करने हैं। और मैं कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो भी बताता हूँ चलूंगा ना। तो देखो ये सबके सब तुम्हारे पाइथागोरस थ्योरम है, ये all of these are Pythagoras theorem है ना। Perpendicular square plus base square is hypotenuse square, यही होता है पाइथागोरस। एच से डिवाइड कर दो तो पी बाई एच का square plus B by H का square plus H by H का स्क्वायर। अपन ने हर तरफ एच स्क्वायर से डिवाइड कर दिया तो एच बाई एच तो कट गया। देखो पाइथागोरस थ्योरम क्या यही होती है, perpendicular square plus base square is hypotenuse के स्क्वायर, क्या यही होती है पाइथागोरस थ्योरम? हाँ। तो पी बाई एच हमारा आ गया साइन थीटा, तो ये आ गया साइन थीटा का स्क्वायर। बी बाई एच होता है कॉस थीटा, हमने अभी पढ़ा था, ये आ गया हमारा कॉस थीटा का स्क्वायर, और H by H is one का स्क्वायर वन होता है। साइन थीटा स्क्वायर को हम साइन स्क्वायर थीटा भी लिखते हैं ना, ये लिखने का एक सिंबल होता है। साइन थीटा स्क्वायर को अपन कैसे लिखते हैं, साइन स्क्वायर थीटा। तो हमारा पहला फॉर्मूला ये हो गया sine square theta plus cos square theta is one, ठीक है, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट, I think ये सभी को आता है। इसी को मैं रीअरेंज करके ऐसे भी लिख सकता हूं, अब मैं वो करूंगा नहीं क्योंकि अपने लिए जरूरत नहीं है। पर secant square theta minus tan square theta is one and cosecant square theta minus cot square theta is also one, है ना। ये दोनों ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दोनों ज्यादा काम आते हैं। मैं बताता हूँ चलूंगा कौन सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लिख लो और घर पे जाके कर लेना, नोट्स पूरे मिल जाएंगे। अगर कोई अभी नहीं लिख पा रहा तो कोई बात नहीं, नोट्स टेलीग्राम पे मिल जाएंगे अभी, है ना, ठीक है। चलो चलो एक काम करते हैं, इसके आगे का फिर मैं कल ही बताऊंगा, आज के लिए फिर तुम्हारे लिए ज्यादा ओवरवेलमिंग हो जाएगा, है ना। आज के लिए इतना, अभी अपना ट्रिग्नोमेट्री बचा है ना, वो कल कल तक कल भी चलेगा, अपनी नेक्स्ट क्लास में भी ट्रिग्नोमेट्री चलेगा, ठीक है, है ना, क्योंकि आज अपना ओरिएंटेशन हो गया था। जो बच्चे यहाँ पे लेट आए, मैं फिर से बता देता हूँ, जिन भी बच्चों ने लेट ज्वाइन कराए, जिन भी बच्चों ने लेट ज्वाइन कराए, इस क्लास की स्टार्टिंग के आधे घंटे में ओरिएंटेशन था, जहां पे मैंने सब कुछ बताया, नोट्स, डीपीपी वगैरह कैसे क्या होगा कैसे नहीं होगा, है ना, वो सारी चीज़ें बता रखी हैं। तो वो स्टार्टिंग का जरूर देख लेना, जो लोग लेट आए रिकॉर्डिंग देख लेना, ठीक है। और ये सारी चीज़ें तुम्हें टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी, ये सारी चीज़ें तुम्हें टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी, ठीक है। अभी किसी की कोई क्वेरी है तो पूछो, नहीं तो अपन आज का सेशन एंड करते हैं। आज इंट्रोडक्टरी टाइप का सेशन था, थोड़ी सी हमने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ ली, है ना। और गोल सबका यही रहेगा, याद रखना, इससे नीचे का गोल कोई नहीं देखेगा ना। टारगेट हमारा एम्स दिल्ली रहेगा, उससे नीचे का कोई नहीं देखेगा, है ना। डरेगा नहीं कोई, सपने देखने में डरोगे तो पूरे नहीं कर पाओगे ना। सपने देखो और फिर लग जाओ, दिन का बारह घंटे पढ़ाई करो। अगर तुम हर रोज दिन का बारह घंटे पढ़ाई करोगे तो बिल्कुल ऐसा कर सकते हो, अगर हर रोज दिन का बारह घंटे पढ़ाई करोगे तो बिल्कुल ऐसा कर सकते हो ना। इन लोगों में तुम्हारा भी फोटो होगा, इन लोगों में तुम्हारा भी फोटो होगा। करें भाई एंड? चलो ठीक है, मैं इस पर इस क्लास को एंड कर रहा हूं। अगर इसके बाद भी तुम्हारी कोई क्वेरी रह जाती है तो मुझे कमेंट में लिख देना, और कमेंट में लिखना, जैसे ही मैं क्लास खत्म करूं मेक श्योर जाने से पहले कमेंट करना। दो काम करने हैं, दो चीजें चाहूंगा तुमसे। जाने से पहले कमेंट जरूर करके जाना कि तुम्हें ये क्लास करके कैसा लगा और तुम्हें क्या लग रहा है, तुम कितना स्कोर कर पाओगे। और तुम्हारी अगर कोई और रिक्वायरमेंट है, कोई और क्वेरी कुछ भी है तो कमेंट में लिख देना, मैं अगली क्लास में वो सारी चीज क्लैरिफाई करूंगा। मेक श्योर you comment और एटलीस्ट एक दोस्त के साथ शेयर करना। सारे लोग लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ये पहली क्लास थी और अब अपन ऐसे हर रोज करने वाले, every day four to five thirty P M class होगी तुम्हारी एवरी डे। कल अक्षय सर क्लास लेंगे। चलो बाय बाय ना, बाय।